हेलो बच्चों, क्या हालचाल? सब बढ़िया? पीडब्ल्यू के इस प्यारे से यूट्यूब चैनल पे आप सब लोगों का स्वागत है दोस्तों, और मेरा नाम है ऋषि जोशी। आज हम स्टार्ट करने वाले हैं स्प्रिंट बैच के क्लास नाइन्थ की one shot revision video series. इसमें हम करने क्या वाले हैं, मैं आपको पढ़ाने वाला हूं मैथमेटिक्स, एंड आज का टॉपिक है हमारा नंबर सिस्टम। नंबर सिस्टम में हम क्या करने वाले हैं, आप ध्यान से समझे कुछ बातें कि नंबर सिस्टम बेसिकली चैप्टर में क्या हमें समझाने की कोशिश कर रहा है। देखो बेटा, नंबर सिस्टम में बेसिकली आपको सारे रियल नंबर्स के बारे में पढ़ना है, ठीक है। सारे रियल नंबर्स के बारे में आपको क्या करना है, पढ़ना है। अगर आप ये बात समझना चाहते हैं कि इन सारे रियल नंबर्स में कौन-कौन से नंबर्स हम पढ़ने वाले हैं, तो स्टार्टिंग से मैं बात करूं तो सबसे फर्स्ट वाला जो नंबर था जो हमने डिस्कस किया था, natural number, whole number, integers, rational number, ठीक है, इररेशनल नंबर्स, इन सारे नंबर्स की हम बात करने वाले हैं। इन नंबर्स को हमारे पूर्वजों ने एक बहुत ही पैटर्न से अरेंज किया हुआ है, एक बहुत अच्छे पैटर्न से क्या किया हुआ है, अरेंज किया हुआ है। और इस पैटर्न को हम किस नाम से जानते हैं बच्चे, नंबर सिस्टम के नाम से जानते हैं, ठीक है। इस पूरे पैटर्न को ही हम क्या बोलते हैं बच्चे, नंबर सिस्टम बोलते हैं, ठीक है। अब आप समझेंगे सर कि नंबर सिस्टम वाली बातें तो क्लियर है सर, अगर हम इसमें आगे बढ़ें तो बेटा दो तीन चीजें मैं आपको पहले ही क्लियर कर दूं। हम सारी चीजों के ऊपर बात करेंगे टू the point, है ना, किसी भी पॉइंट से इधर उधर की फालतू बातें हम नहीं करने वाले हैं, ठीक है। टू the point बातें करेंगे, ठीक है, और उस टॉपिक पे बेस्ड कुछ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करते हुए चलेंगे, ठीक है। उसके सिमिलर क्वेश्चंस की आप प्रैक्टिस करेंगे तो डेफिनेटली चैप्टर में आपको एक अच्छा स्ट्रॉन्ग एक, एक अचीवमेंट मिल जाएगा, एक तरह से मैं बोलूं तो आपकी पकड़ बन जाएगी उस चैप्टर पे, राइट। तो करते हैं स्टार्ट। सबसे फर्स्ट नेचुरल नंबर्स, आप ध्यान से समझते हुए चलेंगे, ठीक है, ठीक है। नेचुरल नंबर्स क्या होते हैं? These are the counting numbers, right. Basically ये क्या है, काउंटिंग नंबर्स हैं। Collection of natural numbers is denoted by N. N से हम नेचुरल नंबर्स को डिनोट करते हैं, यानी एन इक्वल्स टू कभी भी एन लिखा हुआ मिलेगा कैपिटल एन, तो हम समझ जाएंगे ये one two three four and so on किसी एक सेट ऑफ नंबर्स को क्या कर रहा है, रिप्रेजेंट कर रहा है बच्चे। यहां तक की बात अगर क्लिक है तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे, जिसका नाम है whole numbers, right. Whole numbers क्या होता है?
If we include zero to the collection of natural numbers, right, natural numbers के कलेक्शन में जीरो इंक्लूड और कर दें, जो वन टू थ्री फोर वाला कलेक्शन था उसी में मैंने जीरो और इंक्लूड कर दिया बच्चे, तो ये बन गया होल नंबर्स कलेक्शन, ठीक है। और इस होल नंबर कलेक्शन को हम किससे डिनोट करेंगे बच्चे? कैपिटल डब्ल्यू से डिनोट करेंगे। Is it okay to everyone, है ना? ये बातें छोटे बच्चे की एक तरह से बेसिक वाली बातें होती हैं, है ना, जो आपको क्लिक कर गई होंगी, ठीक है। ये सब आपको पता भी होगा ऑलरेडी। तो हम आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे, इंटीजर्स, ठीक है। इंटीजर्स क्या होते हैं? देखो, आपने कहानी में अब तक इतना पढ़ लिया है कि zero one two three four and so on till infinite, है ना, ये सारी चीजें तो आपने पढ़ ली है। अब अगर इसी में हम नेगेटिव काउंटिंग नंबर्स ऐड कर दें, क्या ऐड कर दें? If we include negative counting numbers to the collection of whole numbers, अगर हम नेगेटिव काउंटिंग नंबर्स इंक्लूड कर दें होल नंबर्स के कलेक्शन में, यानी minus one, minus two, minus three, minus four and so on, right, तो ये पूरा कलेक्शन ऑफ नंबर्स क्या बन जाएगा बच्चे? इस पूरे कलेक्शन ऑफ नंबर्स को हम बोल देंगे इंटीजर्स। क्या बोल देंगे? इंटीजर्स। क्लियर? और जब ये इंटीजर्स हैं हमारे पास में, तो कुछ बच्चों को ये भी क्लिक कर गया होगा कि सब sir minus one, minus two, minus three, minus four ये किस तरफ अप्रोच कर रहा है? माइनस इन्फिनिटी तक, ठीक है। और वन टू थ्री फोर ये किस तरफ इन्फिनिटी, किस तरफ अप्रोच कर रहा है बच्चे? प्लस इन्फिनिटी की तरफ, राइट। तो ये सारे इंटीजर्स जो हैं इनको हम कुछ पार्ट्स में ब्रेक कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपसे कभी पूछा जाए कि one comma two comma three comma four and so on, ठीक है, ये पूरा कलेक्शन किसको डिनोट करता है, तो आप बोलेंगे साहब ये पॉजिटिव इंटीजर्स को डिनोट करता है, पॉजिटिव इंटीजर्स को डिनोट करता है, राइट। अगर मैं बात करूं minus one comma minus two comma minus three and so on, right, तो ये कलेक्शन किसको डिनोट करता है, तो ये कलेक्शन डिनोट करता है नेगेटिव इंटीजर्स को, नेगेटिव इंटीजर्स को, राइट। अब नेक्स्ट पॉइंट, अगर मान लीजिए मैं इस ऊपर वाले पॉजिटिव इंटीजर्स के कलेक्शन में जीरो और ऐड कर दूं ना, इंक्लूड कर दूं जीरो, तो zero one two three four and so on, right, ये कलेक्शन ऑफ नंबर्स क्या हो जाएगा? वैसे तो आप बोलोगे सर ये होल नंबर होता है, हमें पता है, आप सर हमें डाइवर्ट नहीं कर सकते, पर मैं आपको बता दूं बेटा इसको होल नंबर बोलने के अलावा एक और नाम है इसका। वो एक और नाम क्या है बच्चे इसका? इसका नाम है non negative integers, non negative integers. समझेंगे आप ये बात, क्योंकि इसमें नेगेटिव इंटीजर्स वाला पार्ट हमने हटा दिया ना। इंटीजर्स वो जो नेगेटिव नहीं है, ऐसे इंटीजर्स जो नेगेटिव नहीं है, those are non negative integers, वो zero one two three four so on till infinite तक जाएंगे, राइट। और अगर इसी के साथ मैं सेकंड वाला जो कलेक्शन था minus one minus two minus three minus four and so on till infinity, negative infinity sorry, ठीक है, अगर उसमें मैं जीरो इंक्लूड कर देता हूं तो zero minus one minus two minus three minus four and so on, ठीक है जी, इसको कलेक्शन को लेके जाएं तो ये बनेगा नॉन पॉजिटिव, integers. Hope so ये चार बातें आपको अच्छे से क्लिक कर गई होंगी, ठीक है। और अगर ये बातें चारों आपको क्लियर हैं तो आप ये समझ जाएँ कि कभी भी इंटीजर्स को डिनोट करने के लिए, यानी इंटीजर्स का जो एक सेट होता है, इस सेट को डिनोट करने के लिए हमारे पास या तो हम डिनोट करेंगे z से या डिनोट करेंगे हम i से, ठीक है। तो अगर कहीं पे भी z positive लिखा हुआ है तो उसका मतलब है ये डिनोट कर रहा है पॉजिटिव इंटीजर्स को। किसको डिनोट कर रहा है? पॉजिटिव इंटीजर्स को। और अगर z negative लिखा हुआ है तो किसको डिनोट कर रहा है बच्चे? नेगेटिव इंटीजर्स को। क्लियर है यहाँ तक? यहाँ तक की बातें आपको क्लिक कर गई होंगी, सोप सो। तो moving to the next part, next point पे बात कर लेते हैं, that is rational numbers, है ना। रैशनल नंबर क्या होता है ना, सब लोगों को पता है ना, पर जब भी मैं किसी से पूछता हूँ रैशनल नंबर क्या होता है तो वो दो बातें कह के निकल जाता है, sir number P by Q की फॉर्म में होना चाहिए और Q must not equal to zero होना चाहिए, है ना। ये बातें सब बोल देते हैं, लेकिन एक खास बात जो होनी चाहिए कि यहाँ पे P and Q दोनों क्या होने चाहिए? इंटीजर्स होने चाहिए। P and Q integers होने चाहिए। अगर ये इंटीजर्स हैं तब तो ठीक है, अगर ये इंटीजर्स नहीं हैं तो ये दोनों सिचुएशन वेरीफाई करने के बाद भी वो रैशनल नंबर नहीं होगा। इंटीजर्स होना मैंडेटरी है, ठीक है। तो आप ये समझ जाएँ, these are the numbers which can be ex-, uh, represented in the form of p by q, right? ऐसे नंबर्स जिनको मैं p by q की फॉर्मेट में लिख सकता हूं। Q is not equal to 0, q का वैल्यू 0 नहीं होना चाहिए, and p and q are integers. P और q क्या होने चाहिए? इंटीजर्स होने चाहिए। तो उस पर्टिकुलर कलेक्शन को हम क्या बोल देते हैं? रैशनल नंबर बोल देते हैं। क्या बोल देते हैं बच्चे? रैशनल नंबर बोल देते हैं। कलेक्शन ऑफ रैशनल नंबर को रिप्रेजेंट करने का काम किसका है भाई? Q का। किसका रिप्रेजेंट है? किसका काम है? Q का। क्योंकि देखो, अगर किसी भी एक पर्टिकुलर सिचुएशन में आपने P upon Q लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है बच्चे? P upon Q, है ना। तो इसको आप अगर वर्ड्स में बोलना चाहें तो P upon Q का जो भी रिजल्ट आएगा that will be, that will be known as quotient. किससे रिप्रेजेंट करेंगे उसको? क्वोशेंट से। अगर हम Q से P को डिवाइड कर दें, ठीक है, और पूरा डिवाइड करना है, डेसिमल वेसिमल सब जितना आगे तक डिवाइड कर सकते हो वहाँ तक डिवाइड करोगे तो इसका जो रिजल्ट आएगा उसको बेसिकली बोलेंगे क्वोशेंट। तो क्वोशेंट स्टार्ट हो रहा है Q से, that's why, uh, जो भी रैशनल नंबर्स होते हैं उसको हम रिप्रेजेंट करेंगे किससे? Q से रिप्रेजेंट करेंगे। यहाँ तक की बात होप सो आप पकड़ पाए होंगे, ठीक है। अगर ये बातें आपको क्लिक कर गई हैं तो आप ये समझें कि three by four rational number क्यों है, three by four rational number क्यों है, उसके पीछे तीन रीजन है। पहला three by four P by Q की फॉर्मेट में है। सेकेंड रीजन, थ्री और फोर यानी न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों ही लोग इंटीजर्स हैं। दोनों ही लोग क्या हैं? इंटीजर्स में। थ्री और फोर दोनों इंटीजर्स में आते हैं। एंड थर्ड थिंग, डिनोमिनेटर का जो वैल्यू है वो नॉट इक्वल टू जीरो है। डिनोमिनेटर का वैल्यू जीरो के इक्वल नहीं है, इसलिए थ्री बाई फोर क्या है? रैशनल नंबर है। तो बेसिकली कोई भी नंबर रैशनल नंबर तब होगा जब वो तीन सिचुएशंस को क्या करेगा? स्पेसिफाई करेगा। वो बताएगा कि मेरे पास तीन क्वालिटी जो रैशनल नंबर के होने के लिए होनी चाहिए वो तीनों क्वालिटी मेरे पास है, ठीक है। तो थ्री बाय फोर में हमने ये देख लिया, पहला, पहला condition P by Q form, second condition P और क्यू दोनों इंटीजर्स होने चाहिए, थर्ड कंडीशन डिनोमिनेटर जीरो नहीं होना चाहिए। तीनों कंडीशंस को वेरीफाई कर रहे हैं, that's why it is a rational number. अब आप माइनस वन बाई टू या माइनस फोर्टीन बाई नाइन दोनों तीनों जो भी एग्जाम्पल्स हैं उनको चेक कर सकते हैं। मेरा सवाल आपसे है कि जीरो, जीरो एक रैशनल नंबर होता है कि नहीं होता? आप ये समझें कि zero is a rational number और नॉट। अगर मैं बात करता हूं जीरो की, zero is a rational number और नॉट, तो भैया जीरो के अपॉन में हम क्या लगा सकते हैं? वन लगा सकते हैं, राइट। जीरो के अपॉन में अगर हम वन लगा सकते हैं तो जीरो कौन सी फॉर्म में है? पी बाई क्यू फॉर्म में है, ठीक है, है कि नहीं है? पी और क्यू दोनों क्या है? इंटीजर्स हैं, और डिनोमिनेटर का value not equal to zero है, है ना। डिनोमिनेटर का वैल्यू जीरो तो नहीं है ना, नहीं है, वन है मतलब जीरो नहीं है। और इस सिचुएशन में ये तीनों ही कहानियों को स्पेसिफाई कर रहा है परफेक्टली, तीनों सिचुएशंस को क्या कह रहा है कि भाई हाँ मैं सही हूं, इसलिए जीरो क्या है? Zero is a rational number, zero is a rational number. आप ये बात अगर समझ पाए तो बहुत ही अच्छा है, इससे अच्छी कोई बात ही नहीं है। Now moving to the next point, है ना। नेक्स्ट पॉइंट क्या कहता है? <coughs> Sorry <coughs> sorry square. Next point क्या कहता है, ध्यान से समझें आप। इक्विवेलेंट रैशनल नंबर्स, ठीक है। इक्विवेलेंट रैशनल नंबर क्या होते हैं, ध्यान से समझें आप। इक्विवेलेंट रैशनल नंबर, मान लो मेरे पास एक रैशनल नंबर है वन बाई टू, ठीक है, और एक रैशनल नंबर है फोर बाय एट, और एक रैशनल नंबर है सिक्स बाय ट्वेल्व। आप समझें ये थ्री डिफरेंट रैशनल नंबर हैं, one by two, four by eight and six by twelve, है ना। तीनों क्या है? डिफरेंट रैशनल नंबर्स हैं। लेकिन आप ये समझें कि वन बाई टू को मैं वन बाई टू ही अगर रहने दूं और फोर बाई एट में न्यूमरेटर में भी फोर का डिवाइड और डिनोमिनेटर में भी फोर का डिवाइड अगर कर दिया जाए, ठीक है, तो यहां पे रिजल्ट आ जाएगा one by two. Six by twelve में न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों में ही अगर किसका डिवाइड कर दिया जाए, सिक्स का डिवाइड कर दिया जाए, तो यहां पे भी रिजल्ट कितना आ जाएगा बच्चे, वन बाई टू। तो बेसिकली जो वन बाई टू की सिंपलेस्ट फॉर्म है वही फॉर्म फोर बाई एट की है, वही simplest form six by twelve की है, राइट। तो if there are two और more rational numbers in such a way that Their simplest form are same, है ना। अगर सिंपलेस्ट फॉर्म सेम है तो उस पर्टिकुलर सिचुएशन में वो रैशनल नंबर्स क्या बोले जाएँगे बेटा? इक्विवेलेंट रैशनल नंबर्स बोले जाएँगे, ठीक है। मतलब उनकी, उनकी डेसिमल एक्सपेंशन सेम होगी या फिर उनकी सिंपलेस्ट फॉर्म क्या होगी, हमेशा सेम होगी, राइट। इक्विवेलेंट रैशनल नंबर वाली बात अगर क्लियर है तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे ना। पहला और खास पॉइंट, अगर कहीं पे आपसे पूछ लिया जाए पॉजिटिव रैशनल नंबर्स क्या होते हैं साहब, पॉजिटिव रैशनल नंबर्स क्या होते हैं, ठीक है। तो समझो पॉजिटिव रैशनल नंबर मतलब ज्यादा कुछ नहीं, आपको पता है ना रैशनल नंबर किससे मिलकर बना हुआ है, न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर, इसी से मिलकर बना हुआ है, न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर। तो साहब अगर न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर या तो दोनों पॉजिटिव हों, दोनों कैसे हों, पॉजिटिव, या फिर दोनों कैसे हों, नेगेटिव, तो उस सिचुएशन में रैशनल नंबर कैसा होता है, पॉजिटिव रैशनल नंबर होता है। If numerator and denominator, if numerator and denominator are of same sign, same sign, अगर न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों का साइन सेम है तो हम उस पर्टिकुलर रैशनल नंबर को क्या बोलेंगे भाई, पॉजिटिव रैशनल नंबर बोलेंगे, ठीक है। And second point, what do you mean by negative, negative rational number? Negative rational number क्या होगा हमारी नजर में? अगर मैं कहता हूं कि if numerator and denominator are having different sign, अगर दोनों पर डिफरेंट साइन है, दोनों पर डिफरेंट साइन है, यानी न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर में अगर न्यूमरेटर पॉजिटिव डिनोमिनेटर नेगेटिव या फिर न्यूमरेटर नेगेटिव डिनोमिनेटर पॉजिटिव, तो उस पर्टिकुलर सिचुएशन में मैं क्या बोलूँगा कि ये नेगेटिव रैशनल नंबर को रिप्रेजेंट करता है। Is it clear? कहानी पकड़ में आती है? होप सो। अगर ये कहानी पकड़ में आती है तो हम क्विकली आगे बढ़ेंगे बिना टाइम वेस्ट किए, क्योंकि हमारा एक एक मिनट क्या है, इंपॉर्टेंट है, हमारे से ज्यादा आपका एक एक मिनट इंपॉर्टेंट है, राइट। <laughs> चलिए अगली बात करते हैं। If the rational number a upon b is negative, ध्यान से समझना, ए अपॉन बी कैसा है, नेगेटिव है, नेगेटिव है, a upon b rational number है, उसने बोला ए अपॉन बी क्या है, रैशनल नंबर, और नेगेटिव भी है, मतलब ये नेगेटिव रैशनल नंबर है, मतलब ये क्या है, नेगेटिव रैशनल नंबर है। और कोई भी रैशनल नंबर नेगेटिव होता है तो उसका न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों के साइन कैसे होते हैं, डिफरेंट होते हैं। इसने बोला कि न्यूमरेटर यानी ए कितना है, फाइव है, फाइव है मतलब पॉजिटिव है, न्यूमरेटर कैसा है बच्चे, पॉजिटिव, और अगर न्यूमरेटर पॉजिटिव है तो डिनोमिनेटर कैसा लेना पड़ेगा हमें, नेगेटिव लेना पड़ेगा। तो डिनोमिनेटर की वैल्यू नेगेटिव सिर्फ एक ही ऑप्शन में है, सी ऑप्शन में माइनस फोर, तो C option is the correct answer. ये बात क्लियर है, ठीक है, समझ में आया?
बिल्कुल आया होगा। चलिए अगली बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। हाँ जी, नेक्स्ट क्वेश्चन पे नहीं आएँगे, नेक्स्ट एक बिल्कुल मुद्दे वाली बात है जो आपको समझ में आए तो बहुत ही ज्यादा बढ़िया रहेगा। बात कह रही है कि every fraction is a rational number. हर एक फ्रैक्शन जो दुनिया में अवेलेबल है वो एक रैशनल नंबर है, लेकिन every rational number is not a fraction. सारी की सारी फ्रैक्शन रैशनल नंबर हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि सारे के सारे रैशनल नंबर फ्रैक्शन होंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं है। क्योंकि फ्रैक्शन के बारे में और रैशनल नंबर के बारे में आपको मैं बता दूँ, दोनों में क्या खास बातें हैं। देखो, फ्रैक्शन जो होती है ना, बेसिकली ए अपॉन बी की फॉर्म में होती है साहब। फ्रैक्शन किसकी फॉर्म में होती है? ए अपॉन बी की फॉर्म में। रैशनल नंबर किसकी फॉर्म में होता है? पी अपॉन क्यू की फॉर्म में। सर ये तो सेम ही है। नहीं नहीं, रुको जरा, सब्र करो, ठीक है। ए अपॉन बी की फॉर्म में जो फ्रैक्शन है, इसमें, इसमें A and B are whole numbers. A और बी क्या होते हैं? होल नंबर्स होते हैं साहब। And B must not equal to zero. और यहाँ पे रैशनल नंबर में पी अपॉन क्यू की फॉर्म होती है। पी एंड क्यू क्या होते हैं? P and Q are integers and Q must not equal to zero, ठीक है। क्या, क्या लगता है पी और क्यू इंटीजर्स हैं, इसका मतलब पी और क्यू में से कोई भी एक या दोनों नेगेटिव भी हो सकते हैं, लेकिन यहाँ पे ए और बी होल नंबर्स हैं, तो या तो ए और बी में से सिर्फ ए जीरो होगा, बी तो जीरो हो नहीं सकता, तो या तो ए जीरो होगा या फिर उस पर्टिकुलर सिचुएशन में जिसमें ए जीरो नहीं है उसमें ए और बी सिर्फ पॉजिटिव ही हो सकते हैं, दोनों में से कोई भी नेगेटिव नहीं हो सकता। और अगर ये डिफरेंस आप समझ पाए तो बहुत बढ़िया, नहीं तो अगला डिफरेंस समझिए कि फ्रैक्शन रिप्रेजेंट करता है पार्ट ऑफ अ होल, ठीक है जी। फ्रैक्शन किसको रिप्रेजेंट करता है? पार्ट ऑफ अ होल को, ठीक है। मतलब आप ये समझें कि अगर एक सर्कल है, ठीक है, उस सर्कल का वन फोर्थ पार्ट रिप्रेजेंट करने के लिए मैं जो फ्रैक्शन यूज करूँगा वो होगी one by four, right. Fraction just used for just to represent part of a whole, ठीक है। और पार्ट ऑफ अ होल को रिप्रेजेंट करने के लिए अगर हमें फ्रैक्शन चाहिए तो आपको पता है कोई भी ऐसी क्वांटिटी का पार्ट की हम बात ही नहीं करेंगे जो क्वांटिटी एग्जिस्ट ही नहीं करती, हाँ या ना। मतलब जो क्वांटिटी रियल लाइफ में एग्जिस्ट करेगी, मान लो एक सर्कल मैंने बनाया है, ये एग्जिस्ट कर रहा है ना, तभी तो इसका वन फोर्थ भी हम एग्जिस्ट करा पा रहे हैं, तो वो कैसा आएगा हमेशा? पॉजिटिव, ठीक है। क्या किसी ऐसी क्वांटिटी के बारे में इमेजिन कर सकते हैं जिसका कोई एक पार्ट नेगेटिव हो, है ना, वो बहुत मुश्किल होगा ना, मेरे लिए तो बहुत ज़्यादा मुश्किल होगा, आपके लिए भी मुश्किल होगा। तो आप ये समझें कि fraction is part of a whole. A rational number is of the form p by q where p and q are integers and q must not equal to 0. This is the basic difference कि सारे के सारे फ्रैक्शन जो हैं वो रैशनल नंबर हो सकते हैं, लेकिन सारे के सारे रैशनल नंबर फ्रैक्शन हो ऐसा जरूरी नहीं है। बात अगर क्लिक कर गई तो तुरंत से पहले आगे बढ़ते हैं, representing rational numbers on number line. ठीक है, रैशनल नंबर्स को नंबर लाइन पे कैसे रिप्रेजेंट करें। ठीक है, पहला काम, मान लो कोई एक रैशनल नंबर है p by q, ठीक है, p and q integers हैं, ठीक है, p and q क्या है, कोप्राइम्स हैं, कोप्राइम समझते हैं आप, q must not equal to 0। P and q coprime है, कोप्राइम का मतलब कि p और q का कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं है other than 1, other than 1 p और q का कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं है। तो उस पर्टिकुलर सिचुएशन में p upon q is basically in its standard form. कौन सी फॉर्म में है, स्टैंडर्ड फॉर्म में है। ठीक है, अब आपको क्या करना है, p में q का डिवाइड करके देखना है सिर्फ, है ना, p में q का डिवाइड करके देखना है कितने टाइम्स डिवाइड जा सकता है। Let's say मेरे पास अगर यहाँ पे होता सेवन बाई थ्री, ठीक है, और मुझे उसे नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट करना होता तो मैं क्या करता बच्चे, सोचने वाली बात यह है, मैं क्या करता इसमें, इस पर्टिकुलर सिचुएशन में मैं सेवन में डिवाइड करता थ्री से, थ्री टू ज़ा सिक्स, कितना बच गया वन, मतलब मैं सेवन बाई थ्री को लिख सकता हूं टू ओवर वन बाई थ्री, हाँ या ना, इतना अगर मैं लिख सकता हूं सेवन बाई थ्री को टू ओवर वन बाई थ्री, तो कुछ बच्चों को तुरंत क्लिक कर गया, अरे सर ये टू से थोड़ा सा ज्यादा है लेकिन थ्री से कम है, तो मतलब सर सेवन बाई थ्री की जो लोकेशन होगी ना नंबर लाइन पे, वो लोकेशन दो के आगे लेकिन तीन के पीछे होगी, हाँ या ना, ये बात क्लिक कर गई। वैसे ही सेम हमें क्यू में, क्यू से पी में डिवाइड करना है और डिवाइड करके देखना है कि क्वेश्चन क्या आ रहा है। जो क्वेश्चन आएगा वो क्वेश्चन नंबर लाइन पे जहां भी होगा उससे जस्ट आगे कहीं ना कहीं कौन बैठा होगा, हमारा रैशनल नंबर बैठा होगा। तो अभी हम क्या करते हैं, सेम सिचुएशन में सेवन बाई थ्री को रिप्रेजेंट करके देख लेते हैं। तो मैंने नंबर लाइन ड्रॉ की है बच्चे, ठीक है, ये मैंने नंबर लाइन ड्रॉ की, ठीक है, नंबर लाइन पे यहाँ पे जीरो बिल्कुल मिडिल में, फिर वन, फिर टू, फिर थ्री एंड सो ऑन, इधर minus one and so on, ठीक है। आप जितना बड़ा आपका पेज है उतना बड़ा नंबर लाइन ड्रॉ कर सकते हैं। Basically number line is used to represent all real numbers. Real number मैंने बताया था ना, natural number, whole number, integers, सारे रैशनल नंबर, सारे इरेशनल नंबर, सबको हम इस नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो पहले हम रैशनल नंबर को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, तो सेवन बाई थ्री को अगर मुझे रिप्रेजेंट करना है तो मैंने पता लगा लिया है कि सेवन बाई थ्री कौन-कौन से कॉन्जिक्यूटिव इंटीजर्स के बीच में आ रहा है, टू और थ्री के बीच में आ रहा है, राइट। तो टू और थ्री के बीच में अब हमें जो प्रोसीजर करना है वो आप ध्यान से समझें।
ये रैशनल नंबर जो है वो टू के भी बाद में वन बाई थ्री पे लाई कर रहा है ना, वन बाई थ्री के। तो टू के भी बाद में मुझे डिनोमिनेटर देखना है कितना है, डिनोमिनेटर है थ्री, मींस टू और थ्री के बिटवीन जो डिस्टेंस है ना बेटा, उसके मुझे थ्री पार्ट करने हैं। कितने पार्ट करने हैं? थ्री पार्ट। आप ये समझें कि अगर एक लाइन सेगमेंट ए बी मेरे पास होता और मुझे उसके टू पार्ट्स करने होते तो मैं उस पर कितने पॉइंट मार्क करता? उस पर मैं सिर्फ एक पॉइंट मार्क करता। जैसे ही मैं एक पॉइंट मार्क करूंगा तो इसके टू पार्ट्स हो गए, वन एंड टू। क्लियर? अगर मुझे इसके थ्री पार्ट्स करने होते, कितने पार्ट्स करने होते बच्चे? अगर मुझे इसके थ्री पार्ट करने होते तो मुझे इस पे कितने पॉइंट प्लॉट करने होते? टू पॉइंट्स प्लॉट करने होते। जितने पार्ट्स करने हैं उनसे एक कम पॉइंट्स मार्क कर देने से हमारा काम हो जाता है, राइट? तो मैंने क्या किया, टू और थ्री के बिटवीन मुझे थ्री पार्ट्स करने हैं, तो मैंने क्या किया, इस पे टू पॉइंट्स प्लॉट कर दिए बच्चे, ठीक है। तो टू के जस्ट बाद वाला पहला जो पॉइंट है वो रिप्रेजेंट करेगा two over one by three को, सेकंड वाला रिप्रेजेंट करेगा two over two by three को, और थर्ड वाला तो थ्री को रिप्रेजेंट कर ही रहा है। क्लियर? तो आपको जो नंबर चाहिए था, जिस नंबर को आपको नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट करना था वो था टू और वन बाई थ्री, या फिर बोले तो seven by three. Hope so आपको क्लिक कर गया होगा कि नंबर लाइन पे हम रैशनल नंबर को कैसे रिप्रेजेंट करेंगे। चलिए बिना देर किए नेक्स्ट पॉइंट पे बात कर लेते हैं। नेक्स्ट एक क्वेश्चन हमारा वेट कर रहा था, represent one by three and minus one by three on the number line. कितने लोग, I think सब लोग कर लेंगे इस क्वेश्चन को, फिर भी एक, एक स्पीड से इस क्वेश्चन को हम देख लेते हैं, ध्यान से समझें। सबसे पहला काम नंबर लाइन ड्रॉ की, बीच में लगाया जीरो, जीरो के राइट में वन, लेफ्ट में माइनस वन, फिर माइनस टू, इधर और इधर plus two, clear and so on. Number line चलती रहेगी, हमारे लिए नहीं रुकेगी। एंड वन बाई थ्री जो मेरे पास लिखा हुआ है उसमें मैं अगर वन में थ्री का डिवाइड करके देखूं तो आप लोग बोलोगे सर डिवाइड ही नहीं हो रहा। मैं कहूंगा बेटा हो रहा है डिवाइड, कितने टाइम्स? जीरो टाइम्स डिवाइड हो रहा है। थ्री जीरो से जीरो, रिमाइंडर कितना बचा? वन, ठीक है। तो वन बाई थ्री को मैं zero over one by three लिखता हूं सब, है ना। ये बात आप समझें, और जिस दिन आप ये बात समझेंगे उस दिन आप ये समझेंगे कि जीरो से बड़ा है लेकिन वन से छोटा है, तो वन बाई थ्री जीरो और वन के बीच में लाई कर रहे हैं सब, है ना। तो जीरो और वन के बीच में कितने पार्ट करने हैं? थ्री पार्ट। और जब भी थ्री पार्ट करने होते हैं तो मैं कितने पॉइंट्स मार्क करता हूं? टू पॉइंट्स मार्क करता हूं। जितने पार्ट्स करने हैं उनसे one less, one less mark करूंगा तो मुझे मेरे रिक्वायर्ड पॉइंट्स मिल जाएंगे। तो मैंने क्या किया, यहां पे वन बाई थ्री और यहां पे two by three, clear. First वाला रिप्रेजेंट करेगा वन बाई थ्री को, clear. One by three represent हो गया। और मुझे क्या करना था? माइनस वन बाई थ्री। तो जीरो और माइनस वन के बीच में मुझे क्या करना होगा? मुझे फिर से वही same system, minus one by three है, माइनस तो रहने दो, वन में अगर थ्री का डिवाइड करेंगे तो जीरो टाइम्स डिवाइड होगा, तो ये माइनस का zero over one by three है, तो जीरो से नेगेटिव की तरफ लाई करने वाला है ये, तो यहाँ पे टू पॉइंट्स मार्क कर लिए मैंने बच्चे, ठीक है। मुझे फर्स्ट वाले पॉइंट को चेक करना है, वही हमें चाहिए। तो फ़र्स्ट वाला जो पॉइंट होगा ज़ीरो के सबसे पास, उसको हम बोलेंगे ज़ीरो और वन बाई थ्री, वो भी नेगेटिव वाला, या फिर मैं बोलूँ तो माइनस वन बाई थ्री। क्या बोलेंगे बच्चे? माइनस वन बाई थ्री। ये हमारा सेकंड पॉइंट है जो हमें रिक्वायर्ड था। दोनों को हमने नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट कर दिया। होप सो यहाँ तक की बातें आपको क्लियर होंगी। चलिए हम अगली बात करते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट पॉइंट पे, बिना बिना देर किए ना। पहली चीज, नेक्स्ट टॉपिक हमें क्या कहता है ये देख लेते हैं। Inserting rational numbers between two given rational numbers, right? Two given rational numbers के बिटवीन हमें रैशनल नंबर्स इंसर्ट करने हैं बेटा, ठीक है? टू गिवन रैशनल नंबर्स के बिटवीन हमें रैशनल नंबर्स इंसर्ट करने हैं। लेट्स से कोई भी टू रैशनल नंबर्स हैं, जैसे फोर और सेवन, फोर और सेवन, उनके बीच में कौन कौन से रैशनल नंबर होंगे? फाइव और सिक्स हैं, वो तो इंटीजर्स भी हैं, है ना? फाइव और सिक्स जो आपको दिख रहे हैं वो इंटीजर्स भी हैं। वैसे ही आप ये समझें कि टू गिवन रैशनल नंबर्स के बीच में हम बहुत सारे रैशनल नंबर इंसर्ट कर सकते हैं। क्या रीजन है उस पर हम बात करेंगे, लेकिन उससे पहले रैशनल नंबर इंसर्ट करने के हमारे पास टू मेथड्स हैं। फर्स्ट एवरेज मेथड, कौन सा मेथड है बच्चे? Average method. एवरेज मेथड क्या कहता है, ध्यान से समझें आप बात। एवरेज मेथड कहता है if A and B are two rational numbers then A plus B by two. बेटा A plus B by two पता है, ये होता है average, average of A plus, average of A and B, right? Average of A and B. तो अगर ए और बी टू रैशनल नंबर्स हैं तो A plus B by two which is average of A and B lies between them. अगर नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट करके मैं आपको बताऊँ, अगर ए लेसर है बी से, ए लेफ्ट में होगा, बी राइट में होगा, और उन दोनों का एवरेज उनके बिल्कुल बीचों बीच A plus B by two यहां पे होगा। ये बात अगर आपको समझ में आती है तो आपको ये पता होना चाहिए कि अगर मेरे को थ्री और फोर गिवन होगा और उनके बीच में कोई एक रैशनल नंबर चाहिए तो मैं क्या करूंगा, थ्री प्लस फोर और अपॉन में कितना कर दूंगा, टू, यानी थ्री प्लस फोर कितना हो जाएगा, सेवन, सेवन अपॉन टू यानी बेसिकली थ्री पॉइंट फाइव, जो थ्री और फोर के बीच में ही लाई करना चाहिए था। यहां तक की बात अगर आपको क्लिक करती है तो this is first method known as average method, ठीक है? क्या बोलते हैं इसे? एवरेज मेथड बोलते हैं। सेकंड मेथड होता है जिसका कोई स्पेशल नाम नहीं है, आप ये समझ लें कि ये बिल्कुल बेसिक है, बेसिक, बेसिक पैटर्न है एक तरह से ये समझने का कि अगर मुझे इंसर्ट करने हैं एक से ज़्यादा या बहुत सारे रैशनल नंबर्स, जैसे मैं बोलूँ यहाँ पे मेरे पास है वन और यहाँ पे मेरे पास है टू और मुझे निकालने हैं फाइव रैशनल नंबर्स। क्या निकालने हैं? फाइव रैशनल नंबर्स निकालने हैं, फाइव रैशनल नंबर्स, ठीक है। तो मैं क्या करूंगा, वन और टू को लिखूंगा, बीच में लिखूंगा एंड, मैं चेक करूंगा कि दोनों के डिनोमिनेटर्स क्या हैं, दोनों के डिनोमिनेटर्स क्या हैं। तो यहाँ पे वन के अपॉन में भी वन है, टू के अपॉन में भी वन है, दोनों के डिनोमिनेटर्स सेम है। और जब दोनों के डिनोमिनेटर सेम है तो मुझे क्या करना है, मुझे जितनी रिक्वायरमेंट है उससे एक ज्यादा, फाइव रैशनल नंबर्स की रिक्वायरमेंट थी उससे एक ज्यादा, यानी सिक्स का मल्टीप्लाई सिक्स का डिवाइड दोनों ही साइड्स में कर देना है। तो सिक्स वन ज़ा सिक्स अपॉन सिक्स वन ज़ा सिक्स एंड टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व अपॉन सिक्स वन ज़ा सिक्स। तो सिंपल सी बात है, सिक्स अपॉन सिक्स और ट्वेल्व अपॉन सिक्स मेरे पास टू रैशनल नंबर्स हैं। इनके बीच में मुझे कौन कौन से रैशनल नंबर्स दिखाई दे रहे होंगे, आप सोचो। सिक्स अपॉन सिक्स और ट्वेल्व अपॉन सिक्स के बीच में क्या क्या आता है। देखो सिक्स अपॉन सिक्स से जस्ट बड़ा रैशनल नंबर होता है सेवन अपॉन सिक्स, उससे बड़ा होता है एट अपॉन सिक्स, उससे बड़ा होता है नाइन अपॉन सिक्स, उससे बड़ा rational number ten upon six, उससे बड़ा रैशनल नंबर इलेवन अपॉन सिक्स, उससे बड़ा है ट्वेल्व अपॉन सिक्स, जो हमें गिवन था। ये दोनों चीजें तो हमें गिवन थी बच्चे, है ना। इसको आप वन लिख दीजिए, इसको आप टू लिख दीजिए, और वन और टू के बीच में आपके रैशनल नंबर्स आ गए seven by six, eight by six, nine by six, ten by six, eleven by six, ठीक है जी। तो these are the required five rational numbers. Hope you got this point, this basic pattern of calculating rational numbers between given two rational numbers, right. उसके बाद में नोट क्या कहता है, ध्यान से समझें। ये तो आप लोगों ने यहाँ पे भी क्लिक कर लिया होगा, जो नोट में लिखा हुआ है वो तो आपने यहाँ पे भी क्लिक कर लिया होगा कि अगर हमने सिक्स और सिक्स से मल्टीप्लाई डिवाइड किया तो हमें कितने रैशनल नंबर मिल गए, फाइव। सर अगर हम यहाँ पे सिक्सटी से मल्टीप्लाई और डिवाइड करते, यहाँ पे भी सिक्सटी से मल्टीप्लाई डिवाइड करते तो हमें कितने रैशनल नंबर मिल जाते, फिफ्टी नाइन रैशनल नंबर मिल जाते बच्चे, है ना। जिससे मल्टीप्लाई कर रहे हो उससे एक कम, है ना। अगर इन दोनों न्यूमरेटर्स में कोई गैप नहीं है तो, है ना, गैप ज्यादा होगा तो और ज्यादा रैशनल नंबर्स मिलेंगे, ठीक है। तो ये समझें आप कि अगर आप सिक्सटी का मल्टीप्लाई डिवाइड करते तो फिफ्टी नाइन रैशनल नंबर मिलते, अगर आप सिक्स हंड्रेड का मल्टीप्लाई करते तो और ज्यादा मिलते, सिक्स थाउजेंड का मल्टीप्लाई डिवाइड करते तो और ज्यादा मिलते, और आप जितने बड़े से बड़े नंबर तक जाते जाओगे मल्टीप्लाई डिवाइड के लिए उतने ही ज्यादा रैशनल नंबर्स आपको इन दोनों गिवन रैशनल नंबर्स के बिटवीन मिलते जाएंगे। तो सिंपल सी बात है, we can find any number of rational numbers between two rational numbers. कोई भी गिवन टू रैशनल नंबर्स के बीच बिटवीन हम एनी नंबर, कितने भी रैशनल नंबर्स कैलकुलेट कर सकते हैं, क्योंकि there exist infinitely many rational numbers between any two rational numbers. कोई भी टू रैशनल नंबर्स के बिटवीन कितने रैशनल नंबर्स एग्जिस्ट करते हैं, infinitely many rational numbers exist करते हैं, बहुत सारे, ठीक है। चलिए अगली बात हम करते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे, बिना टाइम वेस्ट किए अगला क्वेश्चन।
क्वेश्चन क्या कहता है? Insert three rational numbers between minus one by three and one by four. अभी मेरे पास क्वेश्चन है minus one by three and one by four, ठीक है। इन दोनों के बिटवीन मुझे थ्री रैशनल नंबर्स चाहिए बच्चे, है ना। अब आप बोलोगे सर ये क्वेश्चन तो हम ही कर लेंगे ना, क्या ही डिफरेंस है। तो बेटा इसमें देखो आप दोनों के डिनोमिनेटर सेम नहीं है। जब डिनोमिनेटर सेम नहीं होंगे तब हमारा काम है दोनों डिनोमिनेटर्स का एलसीएम लीजिए। थ्री का और फोर का एलसीएम आप लेंगे। थ्री और फोर का एलसीएम कितना होता है साहब? ट्वेल्व होता है। थ्री एंड फोर का एलसीएम जब ट्वेल्व होता है तो उसके बाद में आपको क्या करना है, थ्री और फोर का एलसीएम ट्वेल्व होता है तो माइनस वन बाई थ्री में मैं किसका मल्टीप्लाई करूँ, फोर का मल्टीप्लाई डिवाइड कर लूँ। तो मैंने यहाँ पे फोर का मल्टीप्लाई डिवाइड किया ताकि डिनोमिनेटर ट्वेल्व बन जाए, और वन बाई फोर में मैंने थ्री का मल्टीप्लाई डिवाइड कर लिया ताकि डिनोमिनेटर ट्वेल्व बन जाए। तो ये हो गया माइनस फोर वन ज़ा माइनस फोर अपॉन फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व एंड थ्री वन ज़ा थ्री अपॉन फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व। अब आप सोचेंगे कि सर माइनस फोर और प्लस का थ्री इनके बीच में बहुत गैप है ना, बहुत गैप है, बहुत स्कोप है ना कि sir minus four by twelve से बड़ा होता है माइनस थ्री बाई ट्वेल्व, उससे बड़ा होता है माइनस टू बाई ट्वेल्व, उससे बड़ा होता है माइनस वन बाई ट्वेल्व, उससे बड़ा होता है ज़ीरो बाई ट्वेल्व, उससे बड़ा होता है वन बाई ट्वेल्व, उससे बड़ा होता है टू बाई ट्वेल्व और उससे बड़ा होता है थ्री बाई ट्वेल्व। तो सर हमें sorry given two rational numbers के between, given two rational numbers के बिटवीन कितने रैशनल नंबर ऑलरेडी बिना कुछ करे ही मिल गए? बहुत सारे मिल गए। हमें कितने चाहिए थे? तीन। हम कितने आंसर दे रहे हैं? बहुत सारे, है ना। Is it clear to you कि it is not mandatory, it is not mandatory कि आपको जितने रैशनल नंबर चाहिए उतने का मल्टी, उससे एक ज़्यादा का मल्टीप्लाई और डिवाइड करना ही पड़े, है ना। ऐसा मैंडेटरी नहीं है। कई बार ऐसा होगा कि गिवन रैशनल नंबर ही इसी टाइप के होंगे कि उनके बीच में ऑलरेडी इतना गैप होगा कि आपको जितनी रिक्वायरमेंट है उतनी रिक्वायरमेंट आपकी वैसे ही फुलफिल हो जाएगी, ठीक है। तो ऐसा मैंडेटरी नहीं है कि हमें मल्टीप्लाई डिवाइड करना ही है ना, कोई चीज़ फिक्स नहीं है। आप बस बेसिक पकड़ के रखो, बेसिक अगर आपको पता है कि क्या अप्रोच है तो आप आराम से इस चीज़ को डील कर सकते हैं। बिना टाइम वेस्ट किए अगली स्लाइड पे चलते हैं, ठीक है। Decimal representation of rational number, ठीक है, रैशनल नंबर्स का डेसिमल रिप्रेजेंटेशन। अच्छा सर ये क्या होता है? तो मैं कहूँगा इधर सारा जो लिखा हुआ है ना उसको एक बार के लिए छोड़ते हैं ना, एक एग्जाम्पल पे बात करता हूँ। मान लो आपके पास में वन बाय फोर लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है बच्चे? वन बाय फोर। अब आप ये समझेंगे कि वन बाय फोर का हम क्या कर सकते हैं सर। जैसे मान लो आप एक कमरे में बंद हो, ठीक है, अब कोई काम नहीं है आपके पास में, बिल्कुल जिंदगी बिल्कुल खाली, कोई काम ही नहीं है और सिर्फ वन बाय फोर पड़ा है, और कोई आगे पता ही नहीं क्या करना है, तो आप है ना बिल्कुल किसी भी एक पर्टिकुलर सिचुएशन में आप ये तो समझ ही जाओगे कि सर हम ज़्यादा से ज़्यादा कुछ नहीं कर सकते, बस वन में ना फोर का डिवाइड कर सकते हैं और कुछ नहीं कर सकते, और कुछ करने के लिए है ही नहीं। तो वन में जब फोर का आप डिवाइड करोगे तो डेसिमल आप अप्लाई करोगे, जैसे ही पॉइंट लगाओगे, पॉइंट लगाते ही यहाँ पे zero, four times two that is eight, remainder बचेगा टू, देन डेसिमल लगाए हुए है ना, डेसिमल, ठीक है, जैसे ही डेसिमल लगाते हैं, डेसिमल लाइक ऐसा इन्वेस्टमेंट कि हर स्टेप में जीरो मिलता ही जाएगा ना, तो नेक्स्ट स्टेप में अपने आप आपको जीरो मिला, ठीक है, जीरो मिलते ही फोर टाइम्स फाइव कितना, ट्वेंटी, रिमाइंडर कितना आया, जीरो। तो आपको पता लगा कि वन बाय फोर जो होता है ना वो किसके इक्वल होता है, जीरो पॉइंट टू फाइव के। अच्छा, कुछ बच्चों को क्लिक कर गया, सर वन फोर्थ तो जीरो पॉइंट टू फाइव ही होता है, है ना सर, इसमें कौन सी नई बात है? तो बेटा नई बात सिर्फ इतनी सी है कि ये पी बाई क्यू की फॉर्म थी, ये कौन सी फॉर्म थी, पी बाई क्यू की फॉर्म, और ये कौन सी फॉर्म है, ये है डेसिमल फॉर्म। क्या है, डेसिमल, डेसिमल फॉर्म। बेसिकली किसी रैशनल नंबर की पी बाई क्यू फॉर्म को डेसिमल फॉर्म में जब हम चेंज करते हैं तो जो रिजल्ट निकल के आता है is known as decimal expansion. क्या नहीं, क्या बोला जाता है बेटा, डेसिमल एक्सपेंशन बोला जाता है। डेसिमल एक्सपेंशन, ये वर्ड क्लियर है, डेसिमल एक्सपेंशन। अब डेसिमल एक्सपेंशन आप किसी भी रैशनल नंबर का निकाल सकते हो क्या? बिल्कुल हाँ, हम हर रैशनल नंबर का डेसिमल एक्सपेंशन निकाल सकते हैं। वो अलग बात है कि किसी डेसिमल एक्सपेंशन को निकालते निकालते हमें हो सकता है कि काफी टाइम लग जाए, है ना। जैसे लेट से, अ, एक एग्जांपल ले लेते हैं, एक छोटा सा, ठीक है, सिंपल सा एग्जांपल लेते हैं, बिल्कुल सिंपल, वन बाय थ्री, ठीक है, वन में हमें थ्री का डिवाइड करना है, राइट। तो वन में मैंने थ्री का डिवाइड स्टार्ट किया, जीरो पॉइंट जीरो का इन्वेस्टमेंट है ना, डेसिमल इन्वेस्टमेंट कर दिया, यहाँ पे जीरो आ जाएगा, थ्री थ्री जा नाइन, रिमाइंडर कितना आएगा बच्चे, वन, क्लियर। फिर इन्वेस्टमेंट किया हुआ है ना तो रिटर्न्स तो मिलते रहेंगे, फिर से कितना आया जीरो, थ्री थ्री जा नाइन, रिमाइंडर कितना वन, फिर अगेन जीरो, फिर थ्री थ्री जा नाइन, remainder again one, then zero, three three जा nine, again remainder one, then zero and so on. क्या लगता है ये प्रोसीजर कब तक चलता रहेगा? चलता ही जाएगा ना, चलता ही जाएगा, रुकेगा नहीं ये प्रोसीजर। और देखिए इसी के साथ आपको ये दो चीजें क्लिक कर गई कि there are two types of division process, there are two types of division process. एक तो ऐसा डिवीजन प्रोसेस जिसमें after a few number of steps division process खत्म हो जाता है। डिवीजन प्रोसेस क्या हो जाता है? खत्म हो जाता है। ऐसा डिवीजन या ऐसा रैशनल नंबर जिसका division process after a few steps, कुछ स्टेप्स के बाद में फिनिश हो जाता है, उस पर्टिकुलर डेसिमल एक्सपेंशन को हम बोल देते हैं terminating decimal expansion. Terminating decimal expansion.
कोई परेशानी वाली बात होप सो आपको नहीं होगी, है ना, टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन में। और एक ऐसा डेसिमल एक्सपेंशन जो कभी खत्म नहीं होगा, इस बात की गारंटी हम खुद भी कभी भी दे सकते हैं ना, तो उस पर्टिकुलर सिचुएशन में ऐसे डेसिमल एक्सपेंशन को बोल देते हैं हम नॉन टर्मिनेटिंग, है ना, नॉन टर्मिनेटिंग बोल देते हैं। लेकिन नॉन टर्मिनेटिंग में भी आगे जाके दो टाइप निकल के आ जाते हैं। कितने टाइप निकल के आ जाते हैं? दो टाइप। पहला नॉन टर्मिनेटिंग यानी खत्म तो नहीं हो रहा डेसिमल एक्सपेंशन, लेकिन डेसिमल के बाद, डेसिमल के बाद या तो डेसिमल के जस्ट बाद या डेसिमल के कुछ डिजिट्स के बाद एक ग्रुप ऑफ डिजिट्स बार बार में रिपीट होता है। ग्रुप ऑफ डिजिट्स क्या होता है? बार बार में अगर रिपीट हो रहा है तो उस पर्टिकुलर सिचुएशन में हम डेसिमल एक्सपेंशन को बोलते हैं non terminating but repeating, non terminating but repeating type of decimal expansion, type of decimal expansion. अच्छा जी, ओके, मतलब आपको ये समझ में आ गया कि डेसिमल एक्सपेंशन वैसे टू टाइप के होते हैं, पहला टर्मिनेटिंग और दूसरा नॉन टर्मिनेटिंग। लेकिन नॉन टर्मिनेटिंग के भी कितने पार्ट हैं? दो पार्ट। पहला जिसमें डेसिमल के बाद, या तो डेसिमल के जस्ट बाद या डेसिमल के कुछ डिजिट्स के बाद, है ना, ग्रुप ऑफ डिजिट्स बार बार रिपीट होने लग जाए तो वो होता है non terminating but repeating type of decimal expansion. लेकिन अगर ऐसा हो जाए डेसिमल के बाद पता नहीं हमने कितनी ही डिजिट्स चेक कर ली, कोई भी ग्रुप ऑफ डिजिट्स बार बार में रिपीट नहीं हो रहा है, कोई भी ग्रुप ऑफ डिजिट्स बार बार में रिपीट नहीं हो रहा है, तो उस पर्टिकुलरली टाइप, उस particular type of decimal expansion को हम क्या बोलेंगे बच्चे? Non terminating non recurring type of decimal expansion. बात करते हैं यहां पे पहला, rational numbers are of two types. Rational number कितने टाइप के होते हैं? टू टाइप के। या रैशनल नंबर के डेसिमल रिप्रेजेंटेशन कितने टाइप के होते हैं? टू टाइप के। पहला होता है terminating decimal expansion, terminating decimal expansion, ठीक है जी, और सेकंड होता है non terminating repeating decimal expansion. Clear? Terminating decimal expansion जिसमें डिवीजन एंड हो जाता है, non terminating but repeating type of decimal expansion जिसमें डेसिमल वाला प्रोसेस खत्म तो नहीं होता, लेकिन एक कुछ नंबर ऑफ डिजिट्स के बाद, डेसिमल के बाद कुछ ग्रुप ऑफ डिजिट्स बार बार में रिपीट होता रहता है, है ना, तो वो पर्टिकुलर होता है non terminating non repeating, sorry non terminating but repeating decimal expansion. लेकिन सर आपने जो अभी तीसरा बताया था नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रेकरिंग, वो क्या होता है? तो बेटा वो होता है इररेशनल नंबर्स को रिप्रेजेंट करने के लिए। वो किसको रिप्रेजेंट करने के लिए होता है बेटा? इररेशनल नंबर्स को रिप्रेजेंट करने के लिए, जो हम नेक्स्ट टू नेक्स्ट स्लाइड्स में देखेंगे, ठीक है। बट यहां तक की बात अगर आपको क्लिक कर गई है, टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन मतलब वो जो कुछ स्टेप्स के बाद फिनिश हो जाए, ठीक है। और non terminating repeating decimal expansion वो जो कुछ स्टेप्स के बाद में फिनिश ना हो, ठीक है, बट हाँ डेसिमल के बाद की कुछ डिजिट्स रिपीट होती जाएँ, ठीक है। अगर टर्मिनेटिंग फर्स्ट वाले का देखना है एग्जाम्पल, टर्मिनेटिंग का अगर एग्जाम्पल देखना है, टर्मिनेटिंग का एग्जाम्पल है one by four which is equal to zero point two five, ठीक है। खास बात, क्या हम डिनोमिनेटर को देख के बता सकते हैं कि इसका डेसिमल एक्सपेंशन टर्मिनेटिंग होगा क्या? बिल्कुल बता सकते हैं। अगर न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों को प्राइम है, दोनों क्या हैं? को प्राइम, और डिनोमिनेटर के prime factorization two power m into five power n format के हैं, where m and n are whole numbers, whole numbers, तो डेसिमल एक्सपेंशन टर्मिनेटिंग ही होगा बेटा, टर्मिनेटिंग ही होगा। और सेकंड पॉइंट, अगर मैं बात करूँ नॉन टर्मिनेटिंग बट रिपीटिंग की, तो इसमें आप समझें नॉन टर्मिनेटिंग बट रिपीटिंग में क्या है। जैसे एग्जांपल है वन बाई थ्री, ठीक है जी। अगर वन और थ्री दोनों एक दूसरे के लिए को प्राइम आपको दिख रहे हैं, तो p by Q जो होना चाहिए वो एक दूसरे के लिए को प्राइम होना चाहिए, p और q। और उस पर्टिकुलर सिचुएशन में डिनोमिनेटर यानी q यानी थ्री के प्राइम फैक्टर अगर टू पर m into five पर n format के नहीं है, जहाँ पर m and n are whole numbers, then decimal expansion non terminating ही होगा। क्लियर? को प्राइम नहीं होने चाहिए और डिनोमिनेटर के prime factorization two power m into five power n format का नहीं होना चाहिए, किसी भी और फॉर्मेट का होगा तो result non terminating but repeating ही आएगा। Is it clear? यहाँ तक की बातें अगर आपको क्लिक कर गई हैं तो बहुत बढ़िया। मुझे पता है काफी ज्यादा डिटेल में बातें हो गई हैं डेसिमल एक्सपेंशन के बारे में, लेकिन बहुत जरूरी है बेटा ना, एक बार जब कॉन्सेप्ट किसी चीज पे कॉन्सेप्ट क्लियरिटी आ जाती है ना, एक बार कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा ना आपका कि बेसिक क्या है इस बात का, वजह क्या है इस बात की, वो अगर क्लियर है तो फिर आप आराम से किसी भी क्वेश्चन को देख लेंगे ना, आप मचा देंगे, मैं बता रहा हूँ ना। फाइंड the decimal expansion, हमें डेसिमल एक्सपेंशन चाहिए, वन बाई एट का चाहिए, तो वन बाई एट का डेसिमल एक्सपेंशन के लिए क्या करना है सब, वन में एट का डिवाइड करना है, जीरो पॉइंट लगाया, जीरो लगाया, है ना, डेसिमल लगाते ही इन्वेस्टमेंट हो गया, है ना, रिटर्न्स हर एक स्टेप में मिलेंगे। तो eight times one eight, remainder two then zero, eight to ज़ा सिक्सटीन, रिमाइंडर फोर, एट टू ज़ा सिक्सटीन, ठीक है जी, एट टू ज़ा sixteen, remainder four then zero, eight five ज़ा फोर्टी, एट टाइम्स फाइव forty, remainder कितना, जीरो। क्या लगता है डेसिमल जो नंबर ऊपर आया है वो कैसा है, टर्मिनेटिंग या नॉन टर्मिनेटिंग? हम चेक कर सकते हैं। डिवीजन प्रोसेस एंड हो गया क्या? रिमाइंडर जीरो आ गया मतलब डिवीजन प्रोसेस खत्म, और डिवीजन प्रोसेस खत्म मतलब 0.125, ये जो भी डेसिमल एक्सपेंशन आया है ये कैसा है? टर्मिनेटिंग है। कैसा है? टर्मिनेटिंग। अच्छा जी, सेकंड पॉइंट चेक करें, थ्री बाय सेवेंटी फाइव, क्या लगता है? पहले सिंप्लीफाई कर लेंगे इसको, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री से सेवेंटी फाइव को कैंसिल करेंगे कितने टाइम्स? ट्वेंटी फाइव टाइम्स। फिर वन से डिवाइड करना है ट्वेंटी फाइव में, जीरो पॉइंट जीरो लगा दिया, इन्वेस्टमेंट कर दिया जीरो डेसिमल का, ठीक है। ट्वेंटी फाइव से टेन में डिवाइड कितने टाइम्स? वन टाइम्स तो नहीं जाता, तो कितने टाइम्स जाएगा? Zero times. Twenty five times zero कितना हुआ? जीरो। कितना बचा? टेन। फिर क्या लगता है डेसिमल से हर एक स्टेप में एक जीरो मिल जाता है, तो एक और जीरो आ गया, कोई परेशानी वाली बात। अब क्या करना है, ट्वेंटी फाइव की टेबल में हंड्रेड कितने टाइम्स? फोर टाइम्स। हंड्रेड, रिमाइंडर कितना आया? जीरो। जिस दिन रिमाइंडर जीरो उस दिन डिवीजन प्रोसेस खत्म, उस दिन डेसिमल एक्सपेंशन आपको पता लग गया 0.04 ही है, और आपको पता लग गया कि डिवीजन प्रोसेस एंड हो रहा है, मतलब कैसा? टर्मिनेटिंग। बहुत बढ़िया। अगली बात कर लेते हैं one by seven third example. क्या लगता है आप लोगों को, वन में सेवन का डिवाइड करना है बस, और तो क्या ही है खास बात है ना, इतना ही तो है। तो डेसिमल का इन्वेस्टमेंट जीरो लग गया, सेवन वन ज़ा seven, remainder three, then zero again, है कि नहीं है? रिटर्न्स हर, हर स्टेप पे। फिर सेवन टाइम्स फोर कितना हो जाएगा बच्चे? ट्वेंटी एट, कितना बचेगा? टू, देन जीरो। फिर सेवन टू ज़ा fourteen, remainder six, then zero. Seven times eight fifty six, remainder four, then zero. Seven five ज़ा थर्टी फाइव, रिमाइंडर वन, then zero. क्या लगता है यहाँ पे टेन बना है ना, टेन तो यहाँ पे भी बना था, फिर आपको लगता है ना यही सारी चीजें हैं, यही सारी स्टेप्स फिर से रिपीट होने वाली हैं, हाँ या ना? Zero point one four two eight five seven, wait, forty minus thirty five कितने? अरे फाइव बचेंगे, जीरो, सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन, ठीक है, अब आएगा one, got it, sorry. So ten यहां से हम टेन से शुरू हुए थे और टेन ही आ गया हमारे पास, ठीक है, टेन से शुरू हुए, टेन ही हमारे पास आ गया। तो क्या लगता है आप लोगों को कि अब सारे स्टेप्स जो हमने यहाँ पे किए हैं वो सारे स्टेप्स एज इट इज क्या होंगे, फिर से रिपीट हो जाएंगे। सारे स्टेप्स जब फिर से रिपीट हो जाएंगे तो इसका मतलब one four two eight five seven यहाँ पे फिर से आएगा।
है ना। और ये फिर से आएगा, उसके बाद में फिर से यहाँ पे वन जीरो ही आएगा, फिर से one four two eight five seven ही आएगा, एंड सो ऑन, ये चीजें चलती जाएँगी। तो हमारे पूर्वजों ने क्या किया इस चीज को कि ये इतना बड़ा बड़ा कौन लिखेगा बार बार में, है ना, तो उन्होंने क्या किया, हमें एक पर्टिकुलर क्वांटिटी दे दी। क्या क्वांटिटी दे दी कि जब भी ऐसा हो ना बेटा तो आप इसके ऊपर एक बार लगा दो ना, एक लाइन खींच दो, ठीक है। जो जो डिजिट रिपीट हो रही है उनके ऊपर एक क्या कर दो, लाइन ड्रॉ कर दो। क्या ड्रॉ कर दो, लाइन ड्रॉ कर दो। और ये लाइन को हम कैसे रीड करेंगे कि ये zero point one four two eight five seven repeating है। क्या है, zero point one four two eight five seven repeating है, यानी ये चीजें बार बार में रिपीट हो रही हैं और जब तक ये चीजें रिपीट होती रहेंगी तब तक ये डिवीजन प्रोसेस खत्म नहीं होगा। और डिवीजन प्रोसेस अगर खत्म नहीं होगा तो ये डेसिमल एक्सपेंशन कैसा हो गया, non terminating, non terminating but, but repeating, non terminating but repeating. कोई परेशानी वाली बात? होप सो आपको यहाँ तक की बातें अच्छे से क्लिक करके होंगी। क्या लगता है फोर्थ वाला पार्ट आप लोग कर लेंगे? बिल्कुल कर लेंगे ना, क्योंकि ये सारे रैशनल नंबर्स हैं। रैशनल नंबर का डेसिमल एक्सपेंशन या तो टर्मिनेटिंग होगा या फिर नॉन टर्मिनेटिंग बट रिपीटिंग होगा। तो करते हैं अगले पॉइंट पे बात, ठीक है। Conversion of non-terminating repeating decimal to the form p by q where p and q are integers and q must not equal to 0. मान लो आपको क्वेश्चन ने कहा किसी एक पर्टिकुलर सिचुएशन में कि 0.2 रिपीटिंग लिखा हुआ है। क्या लिखा हुआ है, 0.2 रिपीटिंग, और इसे p by q की फॉर्मेट में चेंज करके बता दो ना, क्योंकि p by q से आप 0.2 रिपीटिंग कभी ना कभी तो लाए ही होगे, ठीक है। तो अब 2 रिपीटिंग से वापस क्या ला दो, p by q फॉर्म ला दो, ठीक है। तो हम क्या करेंगे इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का पहला तरीका, ठीक है, पहला तरीका नहीं, तरीका तो एक ही है, कुछ लोग शॉर्टकट भी बताते हैं मार्केट में, है ना। तो आप शॉर्टकट वाली दुनिया से अभी थोड़े दिन के लिए ना ये सोचें कि शॉर्टकट पे ध्यान ना दे करके, क्योंकि एग्जाम्स जो होने वाले हैं उसमें डिस्क्रिप्टिव आंसर देना है आपको, तो ये समझे आप कि आप इसको फुल लेंथ सोल्यूशन इसका कैसे देने वाले हैं। तो let x is equal to आप लिखे इसे 0.2 रिपीटिंग में, ठीक है। अब आपको पता है कि x इक्वल टू जो 0.2 रिपीटिंग है उसमें आप क्या कर सकते हैं, इसको 0.2222 एंड सो ऑन लिख देंगे। Clear, this is equation number 1। अब अगर मैं आपसे पूछता हूं, अब अगर मैं आपसे पूछता हूं बेटा कि यहां पे कितने 2 आएँगे, इसमें कितने 2 आएँगे, बहुत सारे 2 है ना, जितने आप सोच सकते हो उससे भी ज्यादा 2 आ सकते हैं यहाँ पे ना, zero point two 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 and dash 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 लगाया है मैंने, तो उसका मतलब बहुत सारे 2 हैं यहाँ पे अवेलेबल। अगर मैं कहता हूं कि multiply both sides by 10, multiply both sides by 10, दोनों साइड्स को 10 से मल्टीप्लाई कर दे बेटा, तो मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे 10x आ जाएगा, और 10 से जब भी इस नंबर को मल्टीप्लाई करेंगे तो पॉइंट जो होगा वो एक डिजिट आगे सरक जाएगा राइट में, एक डिजिट राइट में सरक जाएगा, तो ये बन जाएगा 2.2222 एंड सो ऑन, राइट। ये हो जाएगा इक्वेशन नंबर 2। कोई परेशानी वाली बात? अब मैं आपसे पूछता हूं कि यहां पे डेसिमल के बाद में जो भी लिखा हुआ है और यहां पे डेसिमल के बाद में जो भी लिखा हुआ है, दोनों चीजें क्या बिल्कुल सेम है? बिल्कुल सेम है। इसमें भी 2 2 2 2 2 पता नहीं कितने बार, और इसमें भी पॉइंट के बाद में 2 2 2 2 2 पता नहीं कितनी बार, ठीक है। तो अगर हम इक्वेशन 2 में से माइनस कर दें इक्वेशन 1, तो 10x में से माइनस होने कौन आएगा? x। 10x में से माइनस होने आएगा x, और इक्वल टू में 2.2222 एंड सो ऑन में से माइनस होने आएगा 0.2222 एंड सो ऑन, क्लियर। तो जब हम ऐसा करेंगे तो 10x में से x less किया, 10x में से x less करेंगे कितना बचेगा बच्चे? 9x, और 2.2222 में से माइनस करेंगे 0.2222 तो कितना बच जाएगा? देखो पॉइंट के बाद वाला पोर्शन बिल्कुल सेम है तो वो तो हट जाएगा, बचेगा क्या मेरे पास? सिर्फ 2। तो 9x equal to 2 है बच्चे, तो x कितना हो जाएगा? 2 बाई नाइन, क्लियर है ना? X हो जाएगा 2 बाई नाइन। अब आप सोचो x किसको लेट किया था मैंने? 0.2 रिपीटिंग को, तो x की जगह वापस 0.2 रिपीटिंग लिख दीजिए, तो 0.2 रिपीटिंग की p by Q form आ गई 2 बाई नाइन। कुछ बच्चों को क्लिक कर गया ना, कुछ बच्चों को ये याद भी है कि सर अगर मुझे लाइफ में ना कभी भी 0.3 रिपीटिंग लिखा हुआ मिल गया ना तो सर ये 3 बाई नाइन ही बनेगा। सर 0.7 रिपीटिंग लिखा हुआ मिल गया तो वो 7 बाई नाइन ही बनेगा। 0.8 रिपीटिंग लिखा हुआ मिल गया तो वो 8 बाई नाइन ही बनेगा, ठीक है। इतना तो क्लियर है बेटा तेरे को। अगर मैं पूछूं कि 0.12 और ये दोनों रिपीटिंग है तो इसका क्या होगा? तो बच्चा बोलेगा सर मुझे ये भी पता है क्योंकि ये कितना बनेगा 12 बाई नाइनटी नाइन, क्योंकि सर अगर दो डिजिट हैं दोनों ही रिपीटिंग है, दो डिजिट हैं दोनों ही रिपीटिंग है, तो उसके अपॉन में दो बार 9 लिख देंगे हम, है ना। और सर अगर मान लीजिए मेरे पास तीन डिजिट हैं और तीनों ही रिपीटिंग है तो सर मैं तीन डिजिट के अपॉन में तीन बार 9 लिख दूंगा, कोई दिक्कत वाली बात? ये बात अगर आपको क्लिक कर गई तो ये शॉर्टकट भी सिखाए जाते हैं, ठीक है, पर ये ध्यान रहे, लेकिन ये भी भूलना नहीं है। ये बात अगर आपको क्लिक करती है, यहां तक अगर क्लिक करता है तो बिना टाइम वेस्ट किए नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। क्वेश्चन क्या कहता है? Convert the following numbers into P by Q form where P and Q are integers या को प्राइम्स, और आगे भी लिख देता हूं Q must not equal to 0, ठीक है, गलती की कोई गुंजाइश नहीं। फर्स्ट पॉइंट क्या लिखा हुआ है मेरे पास? 0.3 रिपीटिंग। कितने लोगों को पता है? आइडिया है? Same approach, let x equal to 0.3 रिपीटिंग, तो x equal to 0.3333 and so on, equation number 1। तो 10x equal to कितना हो जाएगा, 10 का ही मल्टीप्लाई क्यों किया, क्योंकि एक ही डिजिट थी ना, तो पॉइंट एक ही डिजिट आगे शिफ्ट करना है, ठीक है। तो जब पॉइंट एक ही डिजिट आगे शिफ्ट करना है तो 10 का मल्टीप्लाई सफिशिएंट है। तो 10 का जैसे मल्टीप्लाई करेंगे तो पॉइंट एक डिजिट आगे शिफ्ट हो जाएगा, तो ये हो जाएगा 3.3333 and so on, equation number 2। अब आप क्या कर सकते हैं, इक्वेशन 2 में से माइनस कर सकते हैं बच्चे इक्वेशन नंबर 1, और जैसे ही आप इक्वेशन 2 में से इक्वेशन 1 लेस करेंगे, मतलब 10x में से x minus करेंगे, तो it will be like 3.3333 so on में से माइनस हो जाएगा 0.3333 एंड सो ऑन, राइट। तो क्या लगता है 10x minus x कितना बचेगा, बिल्कुल 9x है ना। और 3.3333 सो ऑन में से 0.3333 सो ऑन माइनस करेंगे तो सिर्फ 3 बच जाएगा, क्योंकि डेसिमल वाला पोर्शन दोनों में सेम है, और भैया माइनस कर रहे हैं तो माइनस करेंगे तो हट ही जाएगा ना वो तो। तो nine x equal to three है अगर, तो x equal to हो जाएगा थ्री बाई नाइन, और x equal to one by three भी बोल सकते हो। X originally क्या था, x originally था 0.3 रिपीटिंग, तो 0.3 repeating can be written as one by three. Hope so आपको ये पॉइंट क्लिक कर गया होगा। लेकिन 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 सेकंड पॉइंट कुछ और है, उसमें लिखा हुआ है 3.02 और ओनली 2 रिपीटिंग है ना, सिर्फ 2 ही रिपीट हो रहा है। तो इस क्वेश्चन में क्या करते हैं, पहले लेट करेंगे x equal to 3.02 repeating, clear. फिर इसको, इस क्वेश्चन को पहले वाला क्वेश्चन बनाने के लिए मुझे सिर्फ क्या करना है कि डेसिमल को इधर लेके आना है। अगर डेसिमल इधर आ जाए ना तो फिर मुझे पता लगेगा कि डेसिमल के बाद पूरा का पूरा जो भी लिखा हुआ है वो रिपीट हो रहा है ना, तो ये पहले वाला क्वेश्चन मेरा बन जाएगा। तो पहले वाला क्वेश्चन बनाने के लिए सबसे पहले 10 से मल्टीप्लाई किया तो टेन एक्स इक्वल टू हो जाएगा पॉइंट एक डिजिट आगे सरका और हमारे पास आ गया 30.2 रिपीटिंग, ठीक है। ये इक्वेशन नंबर 1। यहाँ तक की कहानी अगर आपको समझ में आती है तो आगे समझें। मुझे क्या करना है, मुझे 2 रिपीटिंग को 2 2 2 2 एंड सो ऑन लिख के इक्वेशन नंबर 1 से डिनोट कर देना है। अब क्या करना है, अगर पॉइंट एक डिजिट आगे सरकाना है तो multiply both sides by 100, multiply both sides by 100, और जैसे ही, नहीं नहीं 100 का क्यों करेंगे, टेन एक्स तो पहले से है, 10 का ही मल्टीप्लाई करेंगे क्योंकि 100 बनाना है, तो टेन एक्स इंटू टेन करेंगे कितना आ जाएगा हंड्रेड एक्स, और 30.2222 को 10 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हो जाएगा 302.2222 and so on, clear. This is equation number 2। और जैसे ही हम इस स्टेप पे पहुंचेंगे तो हमें पता लगेगा कि डेसिमल के बाद वाला पोर्शन जो इक्वेशन 2 में है वही इक्वेशन 1 में है।
और जब डेसिमल के बाद का पोर्शन सेम होता है तभी माइनस करना चाहिए, क्योंकि माइनस इस सिचुएशन में जब आप करेंगे इक्वेशन टू में से इक्वेशन वन, तो देखो बेटा डेसिमल वाला पूरा पोर्शन क्या हो जाएगा, गायब हो जाएगा। और हम किससे परेशान थे, सिर्फ डेसिमल वाले पोर्शन से ही परेशान थे। तो एलएचएस में से एलएचएस लेस किया, 100x में से 10x लेस कर दिया, इक्वल टू 302.2222 सो ऑन में से 30.2222 एंड सो ऑन माइनस कर दिया। क्लियर? तो 100x में से 10x लेस किया, कितना बचा, 90x। ठीक है, point two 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 two, point two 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 हट जाएगा। 302 में से 30 लेस किया, कितना बचा, 272 बचेगा। यही बचेगा ना, क्या कहते हो, यही बचेगा? अरे बहुत बढ़िया। X इक्वल टू कितना हो जाएगा, 272 के अपॉन में 90, right. This is the correct answer, right? क्योंकि x क्या था, 3.02, ओनली, ओनली 2 इज रिपीटिंग, सो वो किसके इक्वल हो जाएगा, 272 अपॉन 90। आप समझ रहे होंगे कि सर आपने इसे सिंपलेस्ट फॉर्म में चेंज नहीं किया, इसे तो कर दिया था आपने सिंपलेस्ट फॉर्म में चेंज, उसको नहीं किया। तो बेटा उसको तो आप भी कर सकते हो, या फिर मैं करके दे दूं। किसका डिवाइड हो रहा है, 2 का। 2 से डिवाइड करेंगे तो ये हो जाएगा 136 अपॉन में 45, है ना, बस खत्म। चलिए अगले पॉइंट पे बात करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। क्वेश्चन कह रहा है इवेलुएट दिस क्वेश्चन, है ना। 512 की पावर है 0.3 रिपीटिंग प्लस 0.2 रिपीटिंग। कितने बच्चे जानते हैं 0.3 रिपीटिंग मतलब 3/9 और 0.2 रिपीटिंग मतलब 2/9। बिल्कुल सर हम ये जानते हैं। तो बेटा आगे की बात बताओ ना, 512 को क्या लिख सकते हो आप? तो 512 के प्राइम फैक्टर करके देखते हैं। 2 से डिवाइड किया 256, 2 से अगेन डिवाइड 128, 2 से डिवाइड कितना आएगा अभी 64। अच्छा 2 से डिवाइड 32, 2 से डिवाइड 16, 2 से डिवाइड 8, 2 से डिवाइड 4, 2 से डिवाइड 2, 2 से डिवाइड 1। क्लियर? अच्छा तो कितने बार 2 आया? 1 2 3 4 5 6 7 8 9, 9 टाइम्स 2 आया। तो मैं 512 को 2 की पावर 9 लिख दूं तो इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। और जो ऊपर पावर लगी हुई थी दोनों का एलसीएम लिया 9, ठीक है, दोनों का एलसीएम 9 लिया तो ऊपर न्यूमरेटर्स ऐड हो जाएंगे क्योंकि डिनोमिनेटर सेम है तो न्यूमरेटर्स विल बी एडेड। तो 3 प्लस 2 कितना हो जाएगा 5, ठीक है। 5 बाई 9 पावर ऊपर है, 9 पावर अंदर है, दोनों पावर्स आपस में क्या हो जाएंगी, मल्टीप्लाई हो जाएंगी। तो 9 से 9 हो गए बाय बाय, क्योंकि ये आए ही निपटने के लिए थे, निपट गए। तो 2 पर 5 बचा मेरे पास। 2 पर 5 क्या होता है बच्चे? 2 पर 5, 2 into 2 into 2 into 2 into 2, मतलब total 32। This is the correct answer. Hope you got this question. Now moving to the next point.
हाँ जी, इर्रेशनल नंबर्स, ठीक है। अभी तक रैशनल पढ़ रहे थे, अब पढ़ेंगे क्या? Irrational numbers, right. Irrational number क्या होता है, ध्यान से समझें। A number is said to be irrational number, a number is said to be an irrational number अगर वो रैशनल ना हो, है ना। अगर वो रियल नंबर है और रैशनल नंबर नहीं है तो फिर क्या होगा? इर्रेशनल ही होगा, क्योंकि रियल नंबर्स के दो पार्ट हैं, एक रैशनल और दूसरा इर्रेशनल। एक तो रैशनल और दूसरा इर्रेशनल। अगर कोई नंबर रैशनल नहीं है मतलब क्या है? इर्रेशनल है, ठीक है। तो number is said to be irrational अगर वो रैशनल नंबर की प्रॉपर्टीज को फॉलो नहीं करता है, यानी if it can not be written in the form P by Q. अगर किसी नंबर को मैं ऐसे पी बाई क्यू की फॉर्मेट में लिख ही नहीं सकता जहां पे पी और क्यू क्या है, इंटीजर्स हैं और Q must not equal to zero है, तो उस पर्टिकुलर नंबर को मैं इर्रेशनल नंबर बोलूंगा। होप सो ये पॉइंट आपको क्लियर होगा। The decimal representation of irrational numbers is non terminating and non repeating type, है ना। डेसिमल एक्सपेंशन किसका? इर्रेशनल नंबर्स का। कैसा होता है? नॉन टर्मिनेटिंग, नॉन रिपीटिंग, जिसकी बात हम डेसिमल एक्सपेंशन वाले पार्ट में कर रहे थे। समझने वाली बात है। एग्जाम्पल, अगर मान लो कोई बोल देता है कि sir root of two rational number है या इर्रेशनल नंबर है, तो पहला, पहला पॉइंट मेरा ये होगा कि क्या मैं रूट टू को पी अपॉन क्यू फॉर्मेट में लिख सकता हूं? तो मैंने इसके अपॉन में वन लगाया तो ये अब पी बाई क्यू की फॉर्मेट में तो है, है ना, पी बाई क्यू की फॉर्म में है। क्या यहां पे पी और क्यू दोनों इंटीजर हैं? क्या रूट टू एक इंटीजर है? नहीं है ना, रूट टू इंटीजर्स में नहीं आता। तो अगर रूट टू इंटीजर नहीं है तो डेफिनेटली ये इस डेफिनेशन को सेटिस्फाई कर रहा है कि नंबर जो भी हो वो ऐसे पी बाई क्यू की फॉर्म में होना ही नहीं चाहिए जिसमें पी और क्यू क्या हो, इंटीजर्स, और Q must not equal to zero हो। तो यहां पे ये ऐसे पी बाई, ये पी बाई क्यू की फॉर्म में है, लेकिन ये ऐसे पी बाई क्यू की फॉर्म में बिल्कुल नहीं है जिसमें पी और क्यू इंटीजर्स होते हैं। इसमें पी और क्यू में से पी वाला पार्ट इंटीजर नहीं है। That's why root of two is irrational number. Hope so ये रूट टू इर्रेशनल क्यों है, फर्स्ट एग्जांपल आपको समझ में आ गया होगा। सेकंड एग्जांपल की अगर मैं बात करूं, रूट थ्री इर्रेशनल नंबर है, रूट फाइव इर्रेशनल नंबर है, रूट सेवन इर्रेशनल नंबर है, रूट सिक्स भी इर्रेशनल ही है, पाई भी इर्रेशनल है, one by root of two ये भी इर्रेशनल है, ठीक है। ये सारी चीजें क्या हैं, इर्रेशनल है, ठीक है। समझ में आ रही है बात? कॉन्सेप्ट क्लिक कर रहे हैं हल्का हल्का, होप सो कर रहा होगा, ठीक है। पॉइंट वाली बात यहां पे यही है कि कोई भी नंबर अगर रैशनल नहीं है तो वो क्या है, इर्रेशनल है, ठीक है। अब अगली बात, रैशनल और इर्रेशनल हमने दोनों समझ लिए हैं। अब छोटी छोटी मगर मोटी बातें कर लेते हैं। अब अगर पहली बात मैं पूछूं आपसे कि मैं रैशनल नंबर में इर्रेशनल नंबर ऐड कर दूं, मान लो रैशनल नंबर में मैं क्या ऐड कर दूं, इर्रेशनल नंबर ऐड कर दूं, एक रैशनल नंबर उसमें ऐड किया इरेशनल नंबर, तो आप समझें रैशनल का डेसिमल एक्सपेंशन कैसा, टर्मिनेटिंग या फिर नॉन टर्मिनेटिंग बट रिपीटिंग, ठीक है। उसमें मैंने इरेशनल नंबर का डेसिमल एक्सपेंशन ऐड करने की सिर्फ सोची, सोच रहा हूँ मैं इतना कि मैं अगर उसमें non terminating non recurring type of decimal expansion add कर दूँ या सब्ट्रैक्ट कर दूँ, तो क्या लगता है आपको इन दोनों को मर्ज करने से क्या मिलेगा मुझे? इन दोनों को मर्ज करने से मुझे मिलेगा non terminating non repeating type of decimal expansion, जो रिप्रेजेंट करेगा इरेशनल नंबर्स को। समझ में आ रही है बात? तो अगर रैशनल में से इरेशनल माइनस करो या रैशनल में इरेशनल ऐड करो, रिजल्ट क्या आता है? हमेशा इरेशनल नंबर ही आता है। ये बात आप समझें। लेकिन इसमें भी कुछ किंतु परंतु वाली बातें हैं, है ना। किंतु परंतु हर जगह होता है। आप ये समझें कि अगर रैशनल नंबर जीरो हो जाए, अगर रैशनल नंबर क्या हो जाए, जीरो हो जाए, तो क्या ये जो रिजल्ट मैंने लिखा था इरेशनल, इसमें कोई फर्क पड़ेगा? इरेशनल में जीरो ऐड करोगे इरेशनल ही आएगा। क्या रिजल्ट रैशनल आ सकता है? नहीं आ सकता, है ना। तो किंतु परंतु अगर रैशनल नंबर का वैल्यू जीरो होगा तो कोई किंतु परंतु ऐड हो सकता है, इसके लिए भी आप प्रिपेयर रहें। Second point, rational plus minus irrational आप करके देख चुके हैं। रैशनल मल्टीप्लाई इरेशनल अगर करूँगा तो क्या होगा? अगर रैशनल जीरो है, अगर रैशनल नंबर जीरो है तो तो रिजल्ट आ जाएगा रैशनल, क्योंकि जीरो इंटू इरेशनल जीरो हो जाएगा ना, वो जीरो क्या हो जाएगा, रैशनल। और अगला पॉइंट क्या कहता है मुझे? अगला पॉइंट मुझे कहता है बच्चे कि अगर किसी एक पर्टिकुलर सिचुएशन में रैशनल नंबर जीरो के इक्वल नहीं है तो रैशनल इंटू इरेशनल हमेशा इरेशनल ही होगा। Clear? Fourth, sorry third point पे बात कर लेते हैं। थर्ड पॉइंट है रैशनल डिवाइडेड बाय इरेशनल कर लेते हैं, ठीक है। तो वही सेम बात, अगर रैशनल इक्वल टू जीरो है तो रिजल्ट रैशनल हो जाएगा, क्योंकि जीरो अपॉन रूट टू अगर करूँगा, जीरो के अपॉन में अगर मैं रूट टू लगाऊँगा तो क्या आएगा, जीरो ही आएगा, ठीक है, क्लियर। लेकिन अगर रैशनल नंबर जीरो नहीं है, जीरो के अलावा कोई भी नंबर रखोगे तो वन के अपॉन में अगर रूट टू डालोगे तो इरेशनल ही आएगा सब, है ना। ये बात के लिए आप प्रिपेयर रहें। लेकिन यहाँ पे कुछ और बातें हैं। अगर इरेशनल नंबर में कोई इरेशनल नंबर ऐड करें या सब्ट्रैक्ट करें तो रिजल्ट क्या आएगा, सोच लो। देखो अगर मान लो रूट थ्री में रूट थ्री ऐड करते हैं तो आता है टू रूट थ्री, मतलब हो गया इरेशनल। क्या हो गया, इरेशनल। लेकिन रूट थ्री में से माइनस करते हैं रूट थ्री तो रिजल्ट आ जाता है जीरो, which is rational. समझ में आ रही है बात, क्लिक कर रही है ना? <laughs> तो ये समझे। लेकिन आप ये, ये नहीं कह सकते कि इरेशनल प्लस इरेशनल हमेशा इरेशनल ही होगा, वो भी रैशनल हो सकता है। क्योंकि देखो टू प्लस रूट थ्री आपसे पूछा जाए ये रैशनल और ये इरेशनल, तो रिजल्ट कैसा, इरेशनल।
टू माइनस रूट थ्री, इसका रिजल्ट भी कैसा? इरेशनल। आप इन दोनों इरेशनल नंबर्स को ऐड करके देखो, टू प्लस रूट थ्री में two minus root three add करो तो plus root three minus root three cancel हो जाएगा और टू प्लस टू कितना हो जाएगा? फोर हो जाएगा, which is rational. तो इरेशनल प्लस इरेशनल जरूरी नहीं है कि इरेशनल ही हो, रैशनल भी हो सकता है। तो जब भी इरेशनल प्लस इरेशनल निकाल रहे हैं या इरेशनल माइनस इरेशनल निकाल रहे हैं तो रिजल्ट रैशनल भी हो सकता है या फिर इरेशनल भी हो सकता है, depends on the situation, situation पे डिपेंड करता है ना। फिफ्थ पॉइंट, इरेशनल में इरेशनल का मल्टीप्लाई करेंगे। हाँ जी, क्या कहते हो आप लोग? रूट टू में रूट टू का मल्टीप्लाई करूंगा, टू भी आ सकता है, है ना। Root two multiply root two करेंगे तो रिजल्ट कितना आ जाएगा? टू, which is rational. और रूट टू में अगर रूट थ्री का मल्टीप्लाई करेंगे तो रूट ऑफ सिक्स आएगा, which is irrational. तो सेम यहाँ पे भी सिचुएशन है कि इरेशनल में इरेशनल का मल्टीप्लाई करोगे तो रैशनल भी आ सकता है और इरेशनल भी आ सकता है। सिक्स्थ पॉइंट क्या कहता है, अगर इरेशनल नंबर में डिवाइड कर रहे हैं इरेशनल नंबर का, तो सिंपल सी बात है, यहाँ पे भी रैशनल भी आ सकता है और इरेशनल भी आ सकता है। एग्जाम्पल आप खुद देख लें, मैंने लिख दिए हैं कि root two divided by root two one होता है which is rational, और root two divided by root of six, तो ये one by root of three देगा result which is irrational. Clear? कोई परेशानी वाली बात है ना? मुझे लगता है कि रैशनल नंबर इरेशनल नंबर के बारे में आपको बातें कुछ अच्छे से डिटेल में क्लियर हो गई होंगी। पाई इरेशनल क्यों होता है ये आपको पता है? नहीं पता है तो सुनो बेटा, पाई का decimal expansion N T N R होता है, ठीक है। बहुत बड़े मैथमेटिशियन थे, ठीक है, मिस्टर रामानुजन, ठीक है। उन्होंने पाई की डेसिमल के पता नहीं 300 डिजिट्स तक अप्रोक्सीमेटली, मुझे यहाँ तक याद है 300 या 3000, I don't know, इतने डिजिट्स तक उन्होंने चेक किया था और आज तक 3 लाख डिजिट तक चेक हो चुका है। कोई भी ऐसा पेयर ऑफ डिजिट आया ही नहीं जो बार-बार रिपीट हो रहा हो, इसलिए इसका decimal expansion N T N R है, इसलिए pi is irrational number. Is it okay to everyone? Moving to the next point, ध्यान से समझें, अगली बात करते हैं हम आगे। क्वेश्चन कह रहा है insert a rational number and an irrational number between 3 and 4, है ना। नंबर लाइन पे ध्यान से समझें आप लोग, खेल है ये बहुत अच्छा। यहाँ पे 3 है और यहाँ पे 4 है, मुझे इन दोनों के बीच में एक रैशनल नंबर चाहिए और एक इरेशनल नंबर चाहिए ना। तो बेटा आप ये तो समझ ही गए कि अगर मुझे इन दोनों के बीच में रैशनल नंबर चाहिए तो वो रैशनल नंबर हो जाएगा। देखो आप लोग मैच्योर हो ना, आप लोगों को ये तो पता लग ही गया होगा कि 3 और 4 के बीच में जितने भी ऐसे नंबर्स आ रहे हैं जिनका डेसिमल एक्सपेंशन टर्मिनेटिंग होगा या नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग होगा, वो सारे रैशनल नंबर को रिप्रेजेंट करेंगे। मतलब आप ये बोल सकते हो कि रैशनल नंबर जो होगा इन दोनों के बीच में वो 3.1 तो होगा ही होगा सर, क्योंकि 3.1 तीन से बड़ा है और चार से छोटा है, तो वो 3.1 एक रैशनल नंबर होगा जो 3 और 4 के बीच में लाई कर रहा होगा। या फिर आप इन दोनों का एवरेज भी निकाल सकते थे, three plus four by two मतलब seven by two which is the required rational number, ठीक है। आप ये भी कर सकते थे, ये भी इन दोनों के बीच का ही एक रैशनल नंबर है। अगर आप इर्रेशनल नंबर पता करने जा रहे हो, इर्रेशनल नंबर पता करने जा रहे हो इन दोनों के बीच में, तो उसको भी पता करने के दो तरीके हैं आपके पास में। पहला, या तो आप एक ऐसा डेसिमल नंबर लिख दो जो नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रेकरिंग हो। सर ये कैसे लिखते हैं? तीन से बड़ा और चार से छोटा लिखना है, एक non terminating non recurring number, तो एक ऐसा पैटर्न बनाते हुए डेसिमल एक्सपेंशन बना दो कि वो डेसिमल एक्सपेंशन ना तो कभी रिपीट हो ना ही कभी खत्म हो। तो क्या कर सकते हैं सर उसके लिए? तो मैंने कहा बेटा आप लिखो 3.2 फिर 0 फिर टू डबल ज़ीरो फिर टू ट्रिपल ज़ीरो फिर two four times zero and two five times zero, clear, and so on करते जाओ, ठीक है। तो क्या लगता है ये चीज कभी खत्म होगी? नहीं होगी। कभी रिपीट होगी? नहीं होगी। तो सिंपल सी बात यह है कि ये decimal expansion non terminating non recurring type का है, तो ये रिप्रेजेंट करेगा एक इररेशनल नंबर को जो हमें रिक्वायर्ड है। लेकिन आप बोलेंगे नहीं सर, इररेशनल नंबर निकालने का क्या कोई दूसरा तरीका भी है? बिल्कुल है बेटा। थ्री और फोर के बीच में इररेशनल नंबर निकालना है तो सोचो, ध्यान से सोचो, थ्री का स्क्वायर कितना? नाइन, फोर का स्क्वायर कितना? टेन, ठीक है। ये बात तो मैंने समझाई आपको। अब मैं आपसे पूछता हूं कि बेटा अगर मैं नाइन का स्क्वायर रूट लूंगा, नहीं नहीं यहां पे कुछ गलत लिखा मैंने ना, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन होता है, राइट, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, सॉरी क्यूब, ठीक है। थ्री का स्क्वायर करते हैं नाइन आता है, फोर का स्क्वायर करते हैं सिक्सटीन आता है, ठीक है। तो अगर मैं नाइन का स्क्वायर रूट करूंगा तो कितना आएगा? थ्री, और सिक्सटीन का स्क्वायर रूट करूंगा तो कितना आएगा? फोर। तो रूट ऑफ नाइन और रूट ऑफ सिक्सटीन के बीच में और कौन-कौन से ऐसे नंबर हैं जो रूट में लाई करते हैं? तो आप बोलेंगे सर रूट टेन भी हो सकता है, रूट इलेवन भी हो सकता है, रूट में ट्वेल्व भी हो सकता है, रूट में थर्टीन भी हो सकता है, रूट में फोर्टीन भी हो सकता है, रूट में फिफ्टीन भी हो सकता है। तो इनमें से कोई भी आप लिख दो यहाँ पे, है ना, कोई भी लिख दो, वो एक इरेशनल नंबर होगा जो लाई करेगा किस किस के बीच में? थ्री और फोर के बीच में, क्योंकि रूट ऑफ टेन जो है उसका decimal expansion non terminating non recurring type का है और रूट ऑफ टेन थ्री और फोर के बीच में लाई करता है, ये भी आपको पता है। तो हमें इंसर्ट करना था एक रैशनल नंबर और एक irrational number between three and four, जो हमने कर लिया। Is it clear to everyone? Is it clear to everyone? Hope so आपको ये बात अच्छे से क्लियर होगी। Now moving to the next point.
अगली बातें करते हैं, ठीक है। Find two irrational numbers between two and two point five. अरे बहुत आसान है, कितने बच्चे कर सकते हैं बताओ? सारे कर लेंगे ना, बढ़िया, बहुत बढ़िया ना, सारे बच्चे आप लोग कर सकते हो यार, इसमें कुछ टफ है ही नहीं। देखो टू और 2.5 के बीच में, तो क्या मैं पहला नंबर ऐसे बना दूँ, two point one zero one double zero one triple zero one four time zero one five time zero and so on, ठीक है। और दूसरा वाला नंबर बना दूँ two point two one two double one two triple one two four times one two five times one and so on, ठीक है। तो क्या ये दोनों रिक्वायर्ड इरेशनल नंबर्स हैं जो दोनों लाई कर रहे हैं टू और 2.5 के बीच में? हो गया क्वेश्चन सॉल्व। ज्यादा बड़ी कोई बात थी? बिल्कुल नहीं थी। बिना देर किए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, ध्यान से समझें। Find a rational and a irrational number between the numbers A and B. A given है कुछ ऐसा, बी गिवन है कुछ ऐसा, ठीक है। आप समझे, पहले तो ये समझे ए बड़ा है या बी बड़ा है, कौन बड़ा है दोनों में से? स्टार्टिंग के डेसिमल के चार चार डिजिट देख लो, यहां से यहां तक उठाओ बस। ये है zero point one zero one zero है ना, और ये है zero point one zero zero one, तो दोनों में ए बड़ा है ना, A is greater than B, clear. तो मुझे इन दोनों के बीच में क्या चाहिए, एक रैशनल नंबर। तो जब मुझे रैशनल नंबर लिखना होगा तो आपको पता है दिमाग से काम लेने की जरूरत पड़ेगी, है ना। तो रैशनल नंबर जो मुझे लिखना है वो रैशनल नंबर मैं लिख दूंगा zero point one zero zero. देखो वन तो यहां पे लिखा हुआ ही है, अगर मैं यहां पे टू लिख दूं तो कोई दिक्कत वाली बात है क्या? क्योंकि ये इससे तो बड़ा है लेकिन इससे क्या है, छोटा है, ठीक है, सॉरी। तो रैशनल नंबर हमारा हो गया zero point one double zero two, ठीक है, which is the required rational number. अगर मुझे इन दोनों के बीच में इरेशनल नंबर लिखना है तो इरेशनल नंबर लिखने के लिए जो रैशनल नंबर मैंने लिखा है ना, इसी का कोई पैटर्न बना देता हूं, वो सबसे बेस्ट होगा ना। Zero point one double zero two one two double one two triple one two four times one two five times one फिर टू सिक्स टाइम्स वन, ठीक है जी, एंड सो ऑन, ठीक है जी। तो ये बन गया मेरे पास एक इरेशनल नंबर, क्लियर है ना? होप सो आपको ये क्वेश्चन भी अच्छे से क्लिक कर गया होगा। Moving to the next point, representing irrational numbers on number line, ठीक है। इरेशनल नंबर्स को नंबर लाइन पे कैसे रिप्रेजेंट करेंगे? देखो, अगर इरेशनल नंबर भी हमारे पास रिप्रेजेंटेशन के लिए आते हैं तो उसमें दो सिचुएशन है। पहली सिचुएशन तो ये है कि या तो रूट के अंदर एक नंबर लिखा हुआ जो होगा, रूट के अंदर जो नंबर लिखा हुआ होगा वो उसमें डेसिमल पॉइंट लगा हुआ होगा या फिर डेसिमल पॉइंट नहीं लगा हुआ होगा। जैसे डेसिमल पॉइंट नहीं लगा हुआ होगा तो उसमें यहाँ पे लिखा होगा जैसे टू, क्या लिखा हुआ होगा, टू, जैसे रूट टू है मेरे पास। और एक क्वेश्चन ऐसा हो सकता है कि जिसमें रूट में टू पॉइंट वन लिखा हुआ है, है ना। तो ये दो अलग अलग कैटेगरी है ना।
जब ऐसा नंबर रूट में लिखा हुआ है जिसमें डेसिमल पॉइंट नहीं लगा हुआ है तो उसको हम right angled triangle right angled triangle वाली रेसिपी से सॉल्व करते हैं, ठीक है? और अगर मेरे पास लिखा हुआ है रूट में 2.1 क्या लिखा हुआ है रूट में 2.1, तो उसको सॉल्व करने के लिए हमारे पास है जियोमेट्रिकल मेथड। हालाँकि दोनों ही जियोमेट्रिकल ही हैं, ठीक है, बट मैंने आपको अलग-अलग दिखाने के लिए, अलग-अलग बताने के लिए मैंने क्या किया है, इन दोनों चीज़ों को बिल्कुल अलग कर दिया है, ठीक है। अगर डेसिमल लगा हुआ नहीं है तो ऐसा, डेसिमल लगा हुआ है तो ऐसा, ठीक है। अब बात कर लेते हैं क्वेश्चंस पे कि इसका क्वेश्चन आएगा तो कैसे सॉल्व करना है। क्वेश्चन कह रहा है plot root of two on the number line, ठीक है। किसको प्लॉट करना है? रूट टू को। तो सोचो, मुझे बनाना है एक राइट एंगल ट्रायंगल। क्या बनाना है? एक राइट एंगल ट्रायंगल। और उस राइट एंगल ट्रायंगल में मुझे हाइपोटेनियस कितना चाहिए? रूट टू चाहिए। हाइपोटेनियस पता है राइट एंगल ट्रायंगल का एक एंगल कितने का होता है? 90 डिग्री का। उसके सामने वाली साइड को क्या बोलते हैं? हाइपोटेनियस, ठीक है जी। और एक साइड को परपेंडिकुलर बोल दो, एक साइड को बेस बोल दो, अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग बोल सकते हैं, नाइन्थ क्लास में तो बोल ही सकते हैं, ठीक है। अब 90 डिग्री के अपोजिट में जो रूट टू लिखा हुआ है वो कब आएगा? आप ध्यान से समझें। पाइथागोरस थ्योरम अगर आपको याद है कि hypotenuse square is equal to perpendicular square plus base square, ऐसा ही होता है। अगर परपेंडिकुलर की लेंथ मैं ले लेता हूं वन यूनिट और बेस की यूनिट भी ले, बेस की लेंथ भी कितनी ले लेता हूं? वन यूनिट, तो आपको पता होना चाहिए कि वन का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर कितना हो जाएगा, वन प्लस वन कितना हो जाएगा? टू। तो हाइपोटेनियस स्क्वायर अगर टू है तो हाइपोटेनियस का वैल्यू कितना आ जाएगा? रूट टू आ जाएगा। सर ये हम कैसे सोचेंगे? बेटा जितनी प्रैक्टिस करोगे उतनी ज़्यादा कॉन्सेप्ट क्लियरिटी आपको आ जाएगी। मतलब सोचने वाली बात सिर्फ इतनी सी है कि बेस अगर वन यूनिट ले लें, बेस अगर वन यूनिट और परपेंडिकुलर अगर वन यूनिट ले लें, ठीक है, तो हमारा काम हो जाएगा, हाँ या ना। तो मैंने सबसे पहले क्या ड्रॉ किया? नंबर लाइन। क्या ड्रॉ किया बच्चे? नंबर लाइन मैंने ड्रॉ कर लिया, ठीक है। ये नंबर लाइन मैंने ड्रॉ किया, इस नंबर लाइन पे यहाँ पे है जीरो, ठीक है, जीरो बिल्कुल मिडल में, जीरो के बाद में यहाँ पे है वन, यहाँ पे है टू, यहाँ पे है थ्री आ गया ना, यहाँ पे माइनस वन, ठीक है। आपको क्या करना है, जीरो से वन, जीरो से लेके वन तक, ठीक है। मैं डिफरेंट कलर्स यूज करके करूंगा इसको शेड, ठीक है, ताकि आपको ये क्लिक कर जाए कि हम क्या, कैसे और क्यों ले रहे हैं, ठीक है। तो जीरो से वन तक मैंने क्या लिया है, ये बेस ले लिया, क्लियर। जीरो से वन तक हमने क्या लिया बेटा, बेस लिया है, ठीक है, ये बेस ले लिया, क्लियर। इसकी नेमिंग भी कर दी मैंने, इसको ए पॉइंट बोला है और इसको बी पॉइंट बोल दिया, क्लियर।
कोई प्रॉब्लम वाली बात? इसके बाद आपको क्या करना है, बी के ऊपर 90 डिग्री का एंगल बनाना है। कैसा एंगल बनाना है? 90 डिग्री का एंगल बनाना है। तो 90 डिग्री का एंगल कैसे बनाएँ बेटा? बी पॉइंट पे कंपास का नीडल रखना है और एक आर्क बना देना है अपने मन से, किसी भी एक रेडियस का, ठीक है, किसी भी एक रेडियस का एक आर्क बना देना है। मैंने आर्क बना दिया, ठीक है। फिर जहां से आर्क स्टार्ट हो रहा है वहां से फर्स्ट कट ये 60 डिग्री, सेकंड कट ये 120 डिग्री, ठीक है। और फिर फर्स्ट आर्क से भी कट, सेकंड से भी कट, ठीक है, और दोनों को ज्वाइन कर दिया। क्लियर? दोनों को क्या करवा दिया मैंने? ज्वाइन करवा दिया बेटा, ठीक है। तो यहां पे एक परपेंडिकुलर आ गया, क्या गया? परपेंडिकुलर। लेकिन इसमें क्या करेंगे हम, इस परपेंडिकुलर पर हम वन यूनिट का आर्क कट करेंगे, यानी बी पे कंपास रखेंगे, ए तक ओपन करेंगे और यहां पे कट कर देंगे। क्लियर? ये कौन सा पॉइंट आ जाएगा बच्चे? सी। यानी आपने ए से बी कितना यूनिट ले लिया? वन यूनिट। और बी से सी तक भी कितना यूनिट ले लिया? वन यूनिट, ठीक है। और जैसे ही आपने ये किया तो इसके बाद आपको ए और सी को बच्चे ज्वाइन कर देना है। जैसे ही आप ए और सी को क्या करेंगे बच्चे? ज्वाइन करेंगे, तो ज्वाइन करने के बाद में जो हाइपोटेनियस बनेगा उसकी लेंथ कितनी है? रूट ऑफ टू है। कितनी लेंथ है बेटा? रूट ऑफ टू। और अगर आपको इस रूट ऑफ टू को नंबर लाइन पे प्लॉट करना है तो आप ए पे कंपास रखिए और सी तक ओपन कर लीजिए। कर लिया ओपन? ए पे कंपास रख के सी तक ओपन करिए और सी तक ओपन करने के बाद में कंपास में आपने वो डिस्टेंस मेजर कर ली। अब आप जीरो से आगे रूट टू रिप्रेजेंट करना चाहते हैं तो यहां से, ठीक है जी, एक आर्क कट कर दीजिए। आर्क जैसे आपने कट किया नंबर लाइन पे ये जो पॉइंट आया है जिसको मैं डी पॉइंट नाम दे रहा हूं, this will be root of two, और इसको हमने नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट कर दिया। होप सो आपको ये मेथड अच्छे से क्लिक कर गया होगा। एक और बात बताऊं, बहुत अच्छी, आप क्लिक कर पाओगे तो समझो, देखो क्लिक करते हैं एक अलग वाला कॉन्सेप्ट, ठीक है। क्योंकि मैंने एक कंस्ट्रक्शन कहां से स्टार्ट की थी बेटा? जीरो से। कहां से स्टार्ट की थी कंस्ट्रक्शन? जीरो से स्टार्ट की थी। अगर यही कंस्ट्रक्शन मैं जीरो की बजाय, है ना, देखो जीरो से कंस्ट्रक्शन स्टार्ट की तो मेरा जो रूट टू बना है ये basically zero plus root two है। क्या है? जीरो प्लस रूट टू। अच्छा सर, अगर मान लो रूट टू की ही कंस्ट्रक्शन मैं थ्री से स्टार्ट करूं, कहां से स्टार्ट करूं? थ्री से। ये नंबर लाइन है, ठीक है जी, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव, ठीक है जी। तो अगर मैं थ्री से फोर तक बेस लूं, फोर पे नाइन्टी बनाऊं, ठीक है जी, और यहाँ पे इनको ज्वाइन कर दूं और यहाँ पे रूट टू को रिप्रेजेंट करके नंबर लाइन पे कट करूंगा, तो ये जो पॉइंट आएगा ये पॉइंट किसको रिप्रेजेंट करेगा? ये पॉइंट रिप्रेजेंट करेगा three plus root of two को। समझ में आ रही है बात? यानी रूट टू बनाने का प्रोसेस जीरो से शुरू करोगे तो जीरो प्लस रूट टू बनेगा नंबर लाइन पे। अगर मैं यही प्रोसेस वन से शुरू करता, यानी वन के आगे वन यूनिट बेस लेके 90 बना के परपेंडिकुलर वन यूनिट का लेके ज्वाइन करता, तो अब जो कंस्ट्रक्शन होता वो वन प्लस रूट टू होता। अगर वही कंस्ट्रक्शन थ्री से शुरू करूँगा तो थ्री प्लस रूट टू होगा, एंड सो ऑन। जितने जितने different different numbers different different location से स्टार्ट करूँगा उतने डिफरेंट डिफरेंट पॉइंटर्स मेरे पास आते जाएँगे। होप सो आपको ये बात अच्छे से क्लिक कर गई होगी। Now moving to the next, next slide, बिना टाइम वेस्ट किए। थ्री प्लस रूट फाइव, कितने बच्चों को ये क्लिक कर गया कि थ्री प्लस रूट फाइव बनाना कैसे है? सबसे पहले, सबसे पहला काम नंबर लाइन ड्रॉ करेंगे, ठीक है। यहाँ पे जीरो है, यहाँ पे वन है, यहाँ पे टू है, यहाँ पे थ्री है, यहाँ पे फोर है। I think हमने नंबर लाइन थोड़ी छोटी बना ली, राइट? ठीक है, नंबर लाइन थोड़ी और बड़ी ले लेते हैं, है ना, यहाँ तक ले लें, है ना। चाइना की दीवार जैसे हो गई है तो, है ना, <laughs> बहुत ज़्यादा बड़ी होगी, पूरा बोर्ड ही कवर हो गया इसमें तो। ज़ीरो वन टू थ्री, ठीक है, फोर फाइव सिक्स, ठीक है, एंड सो ऑन, पता नहीं कितने कितने, पता नहीं कितने, है ना, ठीक है। चलिए ध्यान से समझें आप अगली बात, ठीक है। करना क्या है, हमने three plus root of five represent करना है, तो थ्री से ही कंस्ट्रक्शन शुरू होगा। कहां से शुरू होगा? थ्री से। अब आपको पता है रूट ऑफ फाइव कैसे बनेगा। अगर रूट में परपेंडिकुलर की जगह टू ले लें या बेस की जगह टू का स्क्वायर कर दें और परपेंडिकुलर की जगह वन का स्क्वायर कर दें, तो टू का स्क्वायर फोर, वन का स्क्वायर वन, तो फोर प्लस वन कितना हो जाएगा? फाइव हो जाएगा रूट में, राइट। समझ में आती है आपको बात? यानी परपेंडिकुलर कितना लेना है साहब? परपेंडिकुलर मुझे लेना है वन यूनिट, बेस कितना लेना है? टू यूनिट। तो बेस टू यूनिट लेना है तो थ्री से लेके फाइव तक बेस ले लिया, ठीक है जी। फिर फाइव पे नाइन्टी का एंगल बनाया, वन यूनिट परपेंडिकुलर ले लिया, वन यूनिट परपेंडिकुलर लेने के बाद में ज्वाइन किया, देखो भैया परपेंडिकुलर वन यूनिट, ठीक है जी, और बेस टू यूनिट। और जब हम ऐसा कर रहे थे तो हाइपोटेनस आ गया रूट ऑफ फाइव, और थ्री से रूट ऑफ फाइव आगे मैंने रिप्रेजेंट किया है, थ्री से कितना और आगे, ये डिस्टेंस आया मेरा रूट ऑफ फाइव, तो थ्री से कितना आगे है रूट फाइव, तो ये पॉइंट किसको रिप्रेजेंट करेगा बेटा? Three plus root of five को रिप्रेजेंट करेगा। Hope you got this point. Now moving to the next slide, ठीक है, समझ में आ रहा है ना? बिल्कुल आएगा भाई, अब नहीं आएगा तो कब आएगा, है ना। रिप्रेजेंट रूट में 3.5 on the number line, under root में कितना लिखा हुआ है 3.5। कैसे रिप्रेजेंट करें सर? इसके लिए आपने बोला था ज्योमेट्रिकल मेथड काम में आएगा, बिल्कुल ज्योमेट्रिकल मेथड ही काम में लेंगे। कैसे काम में लें ज्योमेट्रिकल मेथड, सुनो ध्यान से। सबसे पहली बात, ये आपकी नंबर लाइन है बेटा ना, काम करते हैं स्ट्रेट लाइन ले लेते हैं नंबर लाइन में ना।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, स्ट्रेट लाइन ले लेते हैं नंबर लाइन में, ठीक है। और यहाँ पे है मेरे पास ज़ीरो, राइट, और मुझे रिप्रेजेंट करना है रूट में 3.5। तो पैटर्न क्या है ध्यान से समझो। ये पॉइंट जो ज़ीरो है इसको बी बोलते हैं। क्या बोलते हैं बेटा? बी पॉइंट बोलते हैं, ठीक है। अब क्या करना है आपको, इस बी पॉइंट से 3.5 यूनिट डिस्टेंस पीछे एक पॉइंट मार्क कर लेना है ए। कौन सा पॉइंट मार्क कर लेना है बेटा? ए पॉइंट मार्क कर लेना है। कर लिया ए पॉइंट मार्क। जैसे ही आपने ए पॉइंट मार्क किया उसके बाद बी से वन यूनिट आगे, कितना आगे? वन यूनिट आगे एक पॉइंट मार्क कर लेना है। कौन सा पॉइंट? सी। सर कर लिया मार्क। फिर क्या करना है? फिर एसी का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर कर लेना है। क्या कर लेना है? एसी का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, ठीक है। एसी का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर अगर हम मार्क कर लें तो क्या होगा? परपेंडिकुलर बाइसेक्टर कैसे बनाएंगे पहले समझिए कि ए पे कंपास रखेंगे। कंपास कहां पे रखेंगे? ए पे रखेंगे। एक काम करें, कंपास ले लें क्या? कंपास ले लिया जाए, कंपास ही ले लेते हैं। एक काम करते हैं, कंपास ही ले लेते हैं, ठीक है। अच्छा, इतने सारे कंपास आ गए अभी। <laughs> चलिए कंपास आ गए तो फिर आगे बढ़ते हैं, ठीक है। कंपास मैंने ले लिया है, ए पे मैंने कंपास रखा है बेटा, ठीक है। इसको मोर देन हाफ ओपन करना है, मोर देन हाफ ओपन करना है ना। एसी का आधे से ज़्यादा इसको ओपन करिए, ठीक है। ओपन करने के बाद में इसे, ठीक है जी, घुमा दीजिए, ठीक है, घुमा दीजिए इन सेंस एक आर्क कट कर दीजिए, क्लियर। ए से एक आर्क कट कर दिया ऊपर, फिर फिर एक आर्क ए से नीचे भी कट कर दो, क्लियर। ऊपर और नीचे एक arc more than half distance का कट कर दीजिए। ये आर्क कट करने के बाद में आप कंपास को रखिए सी पॉइंट पर, ठीक है। और सी पॉइंट पे कंपास रखने के बाद में आप उसे भी घुमा के ले आइए, ठीक है जी, ठीक है। एक आर्क ऊपर कट करिए, ठीक है जी, और फिर एक आर्क नीचे कट करिए, एक आर्क नीचे कट कर दीजिए। एक आर्क मैंने ऊपर ए से ऊपर और नीचे कट किया, वही एक आर्क सी से ऊपर और नीचे कट किया। और जब मैं दोनों आर्क कट करवा चुका हूं तो उस पर्टिकुलर सिचुएशन में मुझे क्या करना है बेटा, दोनों आर्क्स के इंटरसेक्शंस को ज्वाइन कर देना है, ठीक है। दोनों आर्क्स के इंटरसेक्शंस को मैंने ज्वाइन करवा दिया। ये कौन सा पॉइंट आया मेरे पास बेटा? ये पॉइंट मेरे पास आया एम। कौन सा पॉइंट आ गया? एम पॉइंट आ गया। एम पॉइंट आने के बाद में आपको क्या करना है, एम पॉइंट पे कंपास का नीडल रखना है। एम पॉइंट पे क्या रखना है बच्चे? कंपास का नीडल रखना है। उसके बाद उसके बाद आपको कंपास को ए तक ओपन करना है। कहाँ तक ओपन करना है? ए तक। फिर उसके बाद में मुझे क्या करना है, देखो एम पॉइंट को सेंटर लिया है, ए एम को रेडियस लिया है और एक सर्कल ड्रॉ कर देना है। नहीं नहीं सर्कल नहीं, सेमी सर्कल ड्रॉ कर देना है। क्या ड्रॉ कर देना है? सेमी सर्कल। शायद कुछ गलत रेडियस लिया, हल्का सा कम लिया हमने, ठीक है। एक सेमी सर्कल मुझे ड्रॉ कर देना है। जैसे ही मैं सेमी सर्कल ड्रॉ कर दूंगा उसके बाद का प्रोसीजर क्या है, सेमी सर्कल तक आप सबको आराम से समझ में आएगा। उसके बाद क्या करना है, ये जो बी पॉइंट था ना हमारा, कौन सा पॉइंट था? बी पॉइंट, यानी बेसिकली नंबर लाइन का जीरो। इस नंबर लाइन के जीरो पे मुझे एक 90 डिग्री का एंगल बनाना है। क्या बनाना है? 90 डिग्री का एंगल। तो मैंने यहाँ पे एक आर्क ड्रॉ किया, ठीक है। आर्क ड्रॉ करने के बाद में आर्क के स्टार्टिंग में कंपास रखा, ठीक है, रोटेट करवाया, ठीक है जी। फर्स्ट कट किया तो कितने का एंगल बना? 60 का। फिर कंपास को 60 पे रखा, ठीक है जी, फिर रोटेट करवाया और फिर से कट किया तो ये कितने का एंगल बना? 120 का, ठीक है जी। 120 एंगल बनने के बाद में एक आर्क 60 से, ठीक है जी, और एक आर्क कहाँ से? 120 से, क्लियर। एक आर्क 120 से कट करेंगे। दोनों आर्क जिस पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रहे हैं बच्चे, उस पॉइंट को हमें ओ से ज्वाइन करा देना है, क्लियर। उस पॉइंट को हमें कहाँ से ज्वाइन करा देना है? ओ से। जैसे ही ज्वाइन कराया, ओ यानी बी से मैंने एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिया। बेसिकली क्या ड्रॉ कर दिया? परपेंडिकुलर मैंने ड्रॉ कर दिया। ये परपेंडिकुलर क्या कर रहा है, क्या काम कर रहा है? सेमी सर्कल को इंटरसेक्ट कर रहा है। कौन से पॉइंट पे? सेमी सर्कल को ये पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रहा है, कौन से पे? डी पॉइंट पे। और जैसे ही ये डी पॉइंट पे इंटरसेक्ट करेगा तो ये जो बी डी लेंथ है ना बच्चे, ये बी डी लेंथ किसको रिप्रेजेंट करती है? रूट ऑफ 3.5 को। अब इसका रीज़न क्या है? एनसीईआरटी में साफ-साफ रीज़न गिवन है, ठीक है, क्योंकि हम वन शॉट में, अ, वीडियो निपटाने के लिए आए हैं। हमें पता है कि क्वेश्चन जो आने वाला है उसका सोल्यूशन का पैटर्न क्या है वो आप समझें। तो मैंने क्या किया, बी पॉइंट पे कंपास रखा, डी तक ओपन किया। ये रूट ऑफ 3.5 डिस्टेंस है बेटा। कितनी डिस्टेंस है? रूट ऑफ 3.5, ठीक है। और इस रूट ऑफ 3.5 डिस्टेंस को जब मैंने मेजर कर ही लिया है तो अब मैं इसको क्या करूंगा, क्लिक कर लूंगा ना कंपास से। अब मैं कट करा दूंगा नंबर लाइन पे, है ना। और जैसे नंबर लाइन पे जिस भी पॉइंट पे कट करेगा, ये पॉइंट किसको रिप्रेजेंट कर रहा होगा हमारा? रूट ऑफ 3.5 को। ये रूट ऑफ 3.5 नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट हो गया बहुत ही आसानी से, ठीक है। This method of representing irrational numbers on number line is known as geometrical method. कौन सा मेथड बेटा? जियोमेट्रिकल मेथड, ठीक है। होप सो ये मेथड आपको अच्छे से क्लिक कर गया होगा। Now moving to the next point, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारे पास representation of real numbers. Representation of Wait for a minute. Representation of real numbers by using the process of successive magnification. Successive magnification से नंबर्स को, रियल नंबर्स को कैसे रिप्रेजेंट करेंगे? एक क्वेश्चन ले लेते हैं छोटा सा, बहुत आसान है ये, सबको आता भी होगा आप, I think so. So question है, रिप्रेजेंट या रिप्रेजेंट 3.123 on number line by successful या successive, successive magnification, magnification, successive magnification से हम रिप्रेजेंट करते हैं। ध्यान से समझिए आप क्या करेंगे हम। सबसे पहले मेरे पास नंबर लाइन है बेटा, ध्यान से समझना, क्लिक करते हैं बातों को बहुत अच्छे से। यहाँ पे जीरो है, zero one two three four five six seven eight nine, clear. आपको ये बात तो क्लिक कर गई कि 3.123 है ना, 3.123 यानी 3 से थोड़ा सा ज्यादा, तो वो 3 और 4 के बीच में होगा। तो आप क्या करो, 3 और 4 को जूम कर लो। जैसे ही आप इन दोनों को जूम करोगे ना बेटा, तो ये 3.0 है, तो इसके बाद आएगा 3.1, फिर आएगा 3.2, फिर आएगा 3.3, फिर आएगा 3.4, फिर आएगा 3.5, फिर आएगा 3.6, फिर 3.7, फिर 3.8, 3.9 और फिर आएगा 4.0। क्लियर। उसके बाद आप क्या करेंगे, 3.123 जो होगा वो 3.1 और 3.2 के बीच में होगा, तो मैंने इनको भी मैग्नीफाइज कर लिया ना, तो यहाँ पे मेरे पास आएगा 3.10, फिर 3.11, फिर 3.12, फिर 3.13, फिर 3.14, फिर 3.15, फिर 3.16, 3.17 एंड सो ऑन। ठीक है, मेरा जो नंबर है 3.123 वो 3.12 और 3.13 के बीच में होगा, तो मैंने फिर से एक नंबर लाइन ड्रॉ की बच्चे। ठीक है, यहाँ पे हो जाएगा 3.120, फिर 3.121, फिर 3.122, 3.123, ये हमारा रिक्वायर्ड नंबर है। ठीक है जी, 3.124, 3.125 एंड सो ऑन। क्लियर। तो हमें सक्सेसफुल मैग्निफिकेशन से भी पता चल जाता है कि कैसे हम हमारे गिवन रियल नंबर को नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट कर सकते हैं। इफ यू गॉट इट, चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे, रैशनलाइजेशन। ठीक है, रैशनलाइजेशन क्या होता है ध्यान से समझें आप लोग। Rationalization is simple thing, when the denominator of an expression contains irrational term. मान लो डिनोमिनेटर किसी भी, किसी भी एक्सप्रेशन का डिनोमिनेटर, आप डिनोमिनेटर बोलो या न्यूमरेटर बोलो, ठीक है।
अगर एक्सप्रेशन कंटेन करता है इररेशनल टर्म, ठीक है, डिनोमिनेटर की बात हम नाइन्थ क्लास में बेसिकली करने वाले हैं, तो अगर मान लो किसी भी एक्सप्रेशन का डिनोमिनेटर इररेशनल टर्म अपने अंदर कंटेन किए हुए है, तो उस इन इररेशनल टर्म को रैशनल टर्म में कन्वर्ट करने का जो प्रोसीजर है, that procedure is known as rationalisation. ठीक है, कैसे सर? एग्जाम्पल दो सर। एग्जाम्पल देखो बेटा, वन बाई रूट टू लिखा हुआ है आपके पास में, क्या लगता है आपको डिनोमिनेटर इसका कैसा है? इररेशनल है। डिनोमिनेटर कैसा है इसका? इररेशनल। ठीक है, वन बाई रूट टू का डिनोमिनेटर इररेशनल है, न्यूमरेटर वन है विच इज रैशनल, राइट। तो इसके डिनोमिनेटर को इररेशनल से रैशनल में कन्वर्ट कैसे करेंगे? भाई साहब इसमें रूट टू का मल्टीप्लाई और रूट टू का डिवाइड कर दो, ठीक है। और जब आप ऐसा कर रहे होगे, root two times one which will be equal to root two, root two times root two that is equal to two, clear. तो रूट टू अपॉन टू जो है बेसिकली ये अब एक ऐसा एक्सप्रेशन है जिसका डिनोमिनेटर अब कैसा है? रैशनल है, न्यूमरेटर कैसा है? इररेशनल। यही बस समझ में सिंपल सी बात है कि डिनोमिनेटर अगर इररेशनल है तो उसको रैशनल में कैसे चेंज करें, कौन सा मेथड है? ऐसे मेथड को बोलते हैं rationalisation. Is it clear? Hope so आपको क्लियर होगा, ठीक है। रैशनलाइजेशन तो आप सबने अच्छे से क्लिक कर ही लिया होगा, लेकिन कुछ बातें हैं। अगर denominator root of a type का है, अगर डिनोमिनेटर कैसे टाइप का है? रूट ऑफ ए टाइप का, तो उसमें रूट ऑफ ए ही मल्टीप्लाई कर दो, है ना, रूट ऑफ ए ही क्या कर दो? मल्टीप्लाई। लेकिन इस सिचुएशन में ए अगर को प्राइम, ए अगर प्राइम नंबर है तभी हम ऐसा करेंगे, ठीक है। बट कुछ छोटे छोटे पॉइंट्स हम समझ लेते हैं कि अगर मान लो किसी भी सिचुएशन में root of a into root of b लिखा हुआ है ना, root of a into root of b लिखा हुआ है, और a and b are positive, positive real numbers, positive real numbers अगर हैं then, ठीक है, अगर ऐसा है तो root of a into root of b को हम रूट ऑफ ए बी लिख सकते हैं, root of a upon root of b को हम root of whole root of a upon b लिख सकते हैं, ठीक है जी। और वाइस वर्सा भी इन चीजों का क्या है? ट्रू है, ठीक है। थर्ड पॉइंट है, अगर root of a plus root of b का होल स्क्वायर बन जाएगा तो a plus b whole square लगाएंगे तो ए स्क्वायर मतलब रूट ऑफ ए का स्क्वायर ए हो जाएगा, रूट ऑफ बी का स्क्वायर बी हो जाएगा, और प्लस में टू ए बी मतलब two root of a into root of b, उसको लिख देंगे two root a b, clear. अगर root of a minus root of b का होल स्क्वायर अगर लिखा हुआ होगा तो बन जाएगा a plus b minus two root of a b. ये बातें आपको अगर पता है बहुत बढ़िया है, नहीं पता है तो इनकी अभी हम आगे इतनी प्रैक्टिस करने वाले हैं ना कि आप सबको ये चीजें याद हो ही जाएंगी, क्लियर। नेक्स्ट पॉइंट क्या कहता है मुझे, नेक्स्ट पॉइंट मुझे क्या बोलेगा, ध्यान से समझें आप कि अगर root of a plus root of b लिखा हुआ है और उसमें root of a minus root of b का मल्टीप्लाई करेंगे तो इसमें फॉर्मूला लग जाएगा a plus b into a minus b, तो बन जाएगा a square minus b square मतलब रूट ऑफ ए का square minus root of b का स्क्वायर, तो बेसिकली बन जाएगा ये ए माइनस बी, क्लियर।
और अगर मेरे पास लिखा हुआ है root of a plus b और उसमें root of a minus b का मल्टीप्लाई करेंगे तो रूट ऑफ ए का स्क्वायर तो ए हो जाएगा, माइनस बी का स्क्वायर बी स्क्वायर हो जाएगा। अगर मान लो मेरे पास लिखा हुआ है a plus root of b और उसमें मैं मल्टीप्लाई करूं a minus root of b का, तो उस पर्टिकुलर सिचुएशन में बेटा मेरे पास बन जाएगा ए स्क्वायर माइनस बी, क्योंकि रूट ऑफ बी का स्क्वायर बी हो जाएगा। क्लियर? लास्ट पॉइंट, अगर root of a plus root of b को मल्टीप्लाई करना है root of c plus root of d से, ठीक है, तो इनका मल्टीप्लिकेशन हम कैसे करेंगे? सिंपल है, रूट ऑफ ए को रूट ऑफ सी से मल्टीप्लाई कर बेटा तो आ जाएगा रूट ऑफ ए सी, ठीक है। यहाँ पे सी और डी भी ऐड कर लेना, ये दोनों, ये चारों ही पॉजिटिव रियल नंबर्स हैं। तो रूट ऑफ ए को रूट ऑफ सी से मल्टीप्लाई किया root of a c, root of a को रूट ऑफ डी से मल्टीप्लाई किया तो root of a d, root of b को रूट ऑफ सी से मल्टीप्लाई किया बेटा तो आ गया रूट ऑफ बी सी, और रूट ऑफ बी को रूट ऑफ डी से मल्टीप्लाई किया तो रूट ऑफ बी डी। कोई परेशानी वाली बात है ना, ये पॉइंट मुझे भी पता है, याद किसी को नहीं रहते, है ना, बस इतना सा क्लिक कर जाना चाहिए कि अगर रूट में a plus root of b दिख रहा है तो उसमें मल्टीप्लाई अगर root of a minus root of b का करेंगे तो जो दोनों टर्म बचेंगी उनके ऊपर रूट नहीं आता है, रूट नहीं आता है। मतलब अगर रैशनलाइजेशन कर रहे हैं तो प्रोसीजर तो सिर्फ फिक्स है कि रूट हटना चाहिए, और रूट कैसे हटेगा? अगर इस फॉर्मेट का है तो ये मल्टीप्लाई कर, इस फॉर्मेट का है तो ये मल्टीप्लाई कर, इस फॉर्मेट का है तो ये मल्टीप्लाई कर, इस फॉर्मेट का है ये मल्टीप्लाई कर। अपनी सुविधा के अनुसार हमें देखना है कि क्या मल्टीप्लाई करने पे क्या हमारे पास रिजल्ट आ जाएगा। Now question है मेरे पास four upon three root two, और मुझे क्या करना है, इसको रैशनलाइज करना है। रैशनलाइज क्या करना है, डिनोमिनेटर को करना है रैशनलाइज। तो इस पर्टिकुलर सिचुएशन में मेरे पास दो सवाल हैं। पहली चीज, क्या सर मैं इसमें थ्री रूट टू का मल्टीप्लाई डिवाइड करूं, क्या मैं इसका मल्टीप्लाई डिवाइड करूं, या फिर सर मैं इसमें रूट टू का मल्टीप्लाई डिवाइड करूं? क्या करूं सर, क्या करेक्ट है, करेक्ट मेथड क्या है? तो आप बेटा ये समझें कि अगर आप इसमें थ्री रूट टू का मल्टीप्लाई डिवाइड करेंगे तब भी आंसर सेम आएगा, रूट टू का मल्टीप्लाई डिवाइड करेंगे तब भी आंसर सेम ही आएगा। लेकिन एक वर्ड होता है रैशनलाइजिंग फैक्टर, रैशनलाइजिंग फैक्टर, ठीक है। रैशनलाइजिंग फैक्टर क्या कहता है? रैशनलाइजिंग फैक्टर वो क्वांटिटी होती है, वो मिनिमम क्वांटिटी जिससे एक एक्सप्रेशन को मल्टीप्लाई करें तो उसका डिनोमिनेटर रैशनल हो जाए, है ना। रैशनलाइजिंग फैक्टर is minimum, जो छोटे से छोटा ले सकते हो वो लो बेटा, वो होगा उसका रैशनलाइजिंग फैक्टर। तो जब भी रैशनलाइजिंग फैक्टर के बारे में पूछेगा कि इसका रैशनलाइजिंग फैक्टर क्या है, तो हम क्या करेंगे, क्या करेंगे, जो मिनिमम हो सकता है वो लेंगे। लेकिन यहाँ पे तो थ्री रूट थ्री है, हमने थ्री रूट टू लिख रहा है, लिखा हुआ है काफी देर से, इसको थ्री बना लेते हैं, ठीक है जी। तो यहाँ पे भी ऑटोमेटिकली थ्री हो जाएगा। फोर को रूट थ्री से मल्टीप्लाई किया four root of three, अब थ्री एज it is है, रूट थ्री को रूट थ्री से मल्टीप्लाई करोगे कितना हो जाएगा बच्चे? थ्री। तो फोर रूट ऑफ थ्री के डिवाइड में थ्री थ्री का कितना आ गया? नाइन। ये हो गया हमारा आंसर। होप सो आपको क्लिक किया होगा। नेक्स्ट पॉइंट पे बात करते हैं। रूट टू प्लस थ्री मेरे पास न्यूमरेटर में है, root six plus root two मेरे पास डिनोमिनेटर में है। आपको पता है root of A plus root of B दिख रहा है नीचे, तो किसका मल्टीप्लाई करेंगे? Root of A minus root of B का मल्टीप्लाई और वही चीज का डिवाइड, यानी यहाँ पे प्लस था तो माइनस वाले का क्या कर देंगे? मल्टीप्लाई डिवाइड कर देंगे। और ऐसा करेंगे तो आपके पास में ये चीज, ये आइडेंटिटी, यानी लास्ट पेज पे जो हमने एट्थ नंबर का पॉइंट लिखा था ये वो आ गया, ठीक है। रूट टू को रूट सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे, रूट में आ जाएगा ट्वेल्व। रूट टू को रूट टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस में हो जाएगा टू। थ्री को रूट सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री रूट सिक्स प्लस का, थ्री को माइनस रूट टू से मल्टीप्लाई करूंगा तो माइनस थ्री रूट टू हो जाएगा, divided by a plus b into a minus b, root six plus root two into root six minus root two, ये हो जाएगा रूट सिक्स का स्क्वायर माइनस रूट टू का स्क्वायर। तो रूट सिक्स का स्क्वायर कितना होगा बच्चे? सिक्स माइनस रूट टू का स्क्वायर कितना होगा? रूट टू का स्क्वायर टू। तो डिनोमिनेटर में बेसिकली सिक्स माइनस टू बचेगा। और न्यूमरेटर के क्या हालचाल है? रूट ऑफ ट्वेल्व को क्या लिख सकते हैं? देखो ट्वेल्व जो होता है ना वो होता है four into three, four into three. अच्छा तो सर फोर तो परफेक्ट स्क्वायर है, फोर का स्क्वायर रूट कितना हो जाएगा? टू हो जाएगा। तो फोर का स्क्वायर रूट तो टू हो गया। सर ये थ्री जो है ना इसका कोई कुछ नहीं कर सकता, तो ये ट्वेल्व जो होगा वो लिखा जाएगा टू रूट थ्री की फॉर्म में, minus two as it is plus three root six as it is minus three root two as it is, ठीक है। तो बेसिकली यहां से मेरे पास बचेगा डिनोमिनेटर में फोर और न्यूमरेटर में बचेगा two root of three minus two plus three root of six minus three root two. This is the correct answer. Hope so आपको ये क्वेश्चन क्लिक किया होगा। Moving to the next point, question क्या कह रहा है ध्यान से समझें। If 12 plus root 3 upon 2 plus root 3 that is equal to a plus b root 3, then find a and b. देखो यहां पे डिनोमिनेटर में क्या है? कुछ भी नहीं है, और डिनोमिनेटर में कुछ भी नहीं है मतलब इसका डिनोमिनेटर हटाना है। और डिनोमिनेटर तो कैसे हटेगा सर जी? डिनोमिनेटर में तो इरेशनल टर्म है, तो क्या करें? रैशनलाइज कर बेटा। रैशनलाइज करेगा तो टू माइनस रूट थ्री का मल्टीप्लाई करेगा, टू माइनस रूट थ्री का डिवाइड करेगा, और that is equal to A plus B root of three वाला टर्म एज it is मेरे पास पड़ा है। सेम प्रोसीजर, दोनों बाइनोमियल को बाइनोमियल से मल्टीप्लाई कर दें। ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर, ट्वेल्व को रूट थ्री से मल्टीप्लाई किया ट्वेल्व रूट ऑफ थ्री, फिर रूट थ्री को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो प्लस में टू रूट थ्री, फिर रूट थ्री को माइनस रूट थ्री से मल्टीप्लाई किया तो root three into root three तो थ्री होता है, माइनस साइन आ जाएगा। डिनोमिनेटर में a plus b into a minus b, क्या कहते हो बेटा? A plus b a minus b क्या हो जाएगा? A square minus b square. तो a square minus b square मतलब रूट टू का स्क्वायर हो जाएगा फोर माइनस रूट थ्री का स्क्वायर हो जाएगा थ्री।
Equal to A plus B root three. अभी वेट कर रहे हैं ना, इनको बिल्कुल बैठा के रखा हुआ है कि आपके लिए कोई आ रहा है, रुक जाओ। 24 माइनस थ्री, क्या कहते हो बेटा? 24 में से 3 माइनस करूंगा कितना आएगा? 21 माइनस ट्वेल्व रूट थ्री और प्लस टू रूट थ्री, तो कितना बचेगा माइनस का टेन रूट थ्री। और फोर माइनस थ्री मतलब डिवाइड में कितना बच रहा है? वन, वन लिखने की जरूरत नहीं है, तो that is equal to A plus B root of three. अब अगर हम कंपेयर करें, जिसके साथ कोई अंडर रूट वाली क्वांटिटी नहीं है वो कौन हो जाएगा? ए, तो ए का वैल्यू हो गया मेरे पास 21 और प्लस का बी रूट थ्री है ना, वो बेसिकली किसके इक्वल होगा? इस क्वांटिटी के, है ना, माइनस टेन रूट थ्री के। तो रूट थ्री रूट थ्री अगर हटा दें तो बी का वैल्यू कितना आ जाएगा? माइनस टेन आ जाएगा। So this is the correct answer for A and B. Hope you got this. Now moving to the next point. ठीक है, x का वैल्यू क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन देख रहे हैं, ध्यान से समझना। X का वैल्यू है root of three plus root of two, root of three plus root of two मेरे पास x का वैल्यू है, और मुझे चाहिए x plus one by x की होल पावर फोर। देखो भाई x तो मेरे पास है, मेरे पास क्या नहीं है? वन बाई एक्स। तो पहले मैं वन बाई एक्स कैलकुलेट कर लेता हूं। तो वन बाई एक्स किया तो यहां पे आ गया one by root three plus root two. पर सर अब तो यहां तो डिनोमिनेटर में सर इरेशनल टर्म आ गई, अब इरेशनल टर्म आ गई तो क्या करें? तो बेटा इरेशनल टर्म आ गई तो रैशनलाइज कर ले। तो root three plus root two denominator में है, तो root three minus root two का मल्टीप्लाई भी कर ले और डिवाइड भी कर ले। जब हम ऐसा करेंगे तो root three minus root two को वन से मल्टीप्लाई किया तो root three minus root two in the numerator और डिनोमिनेटर में a plus b into a minus b हो जाएगा a square minus b square, मतलब रूट थ्री का स्क्वायर कितना हो जाएगा बच्चे? थ्री माइनस रूट टू का स्क्वायर हो जाएगा टू। डिनोमिनेटर में थ्री माइनस टू आएगा, न्यूमरेटर में root three minus root two आएगा। थ्री माइनस टू कितना होता है बेटा? वन होता है। तो डिनोमिनेटर में कुछ भी लिखने की जरूरत नहीं है। Root three minus root two ये किसकी वैल्यू आ गई बेटा? वन बाई एक्स की। और जैसे ही वन बाई एक्स की वैल्यू आई तो हम वहां पे बात करेंगे, यहां पे बात करेंगे। एक्स की जगह कितना लिख दूं साहब? तो आप बोलेंगे root three plus root two लिख दो सर। और फिर मैं पूछूंगा वन बाई एक्स की जगह कितना लिख दूं, तो आप बोलोगे root three minus root two लिख दो सर। तो जैसे ही root three plus root two और root three minus root two और ऊपर पावर फोर लगाई तो रूट टू प्लस का रूट टू माइनस का क्या हो गया? कैंसिल हो गया। Root three plus root three कितना होगा बेटा? Two root three and two root three की पावर फोर है। टू की पावर फोर कितना होता है? सिक्सटीन होता है। टू की पावर फोर मतलब तो कितना होता है? सिक्सटीन। और रूट थ्री की power four, root three into root three three हो जाएगा, फिर root three into root three three हो जाएगा, थ्री थ्री का कितना हो जाएगा? नाइन। सिक्सटीन इंटू नाइन कितना होगा? क्या लगता है? Sixteen into nine one forty four लिख दें क्या? ये आंसर हो जाएगा। होप सो आपको ये बात समझ में आई होगी, है ना? मजा आ रहा है सबको? हाँ जी मजा आ रहा है। चलें अगली बात करें।
चलिए लास्ट कुछ ही स्लाइड रह गई है, क्योंकि लास्ट टॉपिक है हमारे पास laws of exponents for real numbers, है ना। ये सिर्फ रियल नंबर्स की बातें करते हैं, अच्छे लोग हैं, रियल नंबर्स पे ही बातें करेंगे। If a and b are two positive real numbers, ध्यान से समझना, अगर ए और b two positive real numbers हैं और m and n are two rational numbers, m और एन यानी जो पावर्स बनने वाली हैं वो रैशनल नंबर्स हैं, तो पर्टिकुलरली हम जब प्रोडक्ट लॉ की बात करेंगे, प्रोडक्ट लॉ क्या कहता है कि a power m into a power n, a power m into a power n, ठीक है, a power m into a power n जो होगा, जब भी मल्टीप्लाई का साइन होगा तो पावर ऐड हो जाएगी, और जब भी डिवाइड का साइन होगा तो पावर सब्ट्रैक्ट हो जाएगी। ये बात आपको अच्छे से पता है, पता तो होगी, ठीक है, चैप्टर तो पढ़ा हुआ ही है। हम बेसिकली वन शॉट में इसको क्या कर लेते हैं, अच्छे से कवर कर रहे हैं। नेक्स्ट हमारा जो पॉइंट होना चाहिए, यानी फर्स्ट और सेकंड वहां पे रह गए, तो थर्ड पॉइंट यहाँ पे आएगा मेरे पास, ठीक है, third, fourth, fifth, sixth, seventh, ठीक है जी, एट्थ, क्लियर है ना। चलिए, तो थर्ड पॉइंट क्या होगा, ए इंटू बी की होल पावर एम है। जब अंदर वाली चीजें मल्टीप्लिकेशन में होती हैं और ब्रैकेट के बाहर जो पावर लगी हुई होती है तो वो इक्वली दोनों पे डिस्ट्रीब्यूट हो जाती है ना। इक्वली मतलब ऐसा नहीं आधा आधा डिस्ट्रीब्यूट होगी, दोनों को उतनी उतनी पावर मिल जाएगी ना, ए की पावर एम और बी की पावर भी एम। अगर ए अपॉन बी है और होल पावर एम है तो इसको भी लिख देंगे हम a power m upon b power m, ठीक है। अगर किसी क्वांटिटी की वैल्यू, क्वांटिटी की पावर अगर जीरो है, किसी क्वांटिटी की है ना, किसी क्वांटिटी के मतलब ए नॉन जीरो है यहाँ पे, a is not equal to zero, किसी नॉन जीरो क्वांटिटी की पावर जीरो हो जाती है तो रिजल्ट कितना आ जाता है बच्चे, वन आ जाता है। अब आप बोलेंगे सर ये कैसे हुआ, ये कैसे हुआ, तो समझो टू पावर जीरो वन होता है। कैसे होता है कि टू पावर जीरो को two power one minus one लिख सकते हैं, ठीक है, और two power one minus one को two power one upon two power one लिख सकते हैं, क्योंकि डिनोमिनेटर में आया होगा तभी तो माइनस किया होगा, और टू पावर वन से टू पावर वन कैंसिल करेंगे तो वन आ जाएगा। क्लियर नहीं समझे? Two power one upon two power one को अगर a power m upon a power n वाले फॉर्मेट से, फॉर्मूले से a power m minus n लिख सकते हैं, तो two power one minus one को वापस two power one upon two power one लिख सकते हैं। दोनों कैंसिल होंगे, रिजल्ट वन आएगा, और ये था तो टू पावर जीरो, तो two power zero is equal to one. लेकिन ये होगा किसके लिए, नॉन जीरो क्वांटिटीज के लिए, ये आप समझें। अगर किसी एक पर्टिकुलर सिचुएशन में किसी एक पर्टिकुलर नंबर की नेगेटिव पावर गिवन है तो उसको डिनोमिनेटर में ले जाएंगे, यानी one upon a power m लिख देंगे तो पावर पॉजिटिव हो जाएगी, और डिनोमिनेटर में रहते हुए भी कोई नेगेटिव है तो उसे ऊपर ले आएंगे तो वो पॉजिटिव हो जाएगा। क्लियर है ना? कोई नेगेटिव बातें कर रहे हैं है ना, तो पार्टी दे दो उसको, वो पॉजिटिव हो जाएगा, है ना। और अगर कोई पार्टी देने के बाद में भी नेगेटिव बातें कर रहा है तो फिर उसको पार्टी देना बंद कर दो, वो अपने आप ही पॉजिटिव हो जाएगा। चले आगे, अगर रूट ऑफ ए की बात करें ना, तो रूट ऑफ ए का मतलब होता है ए की power one by two, cube root of a का मतलब होता है a power one by three, fourth root of a का मतलब होता है a power one by four. अगर नेगेटिव ऑफ ए की पावर एम लिखी हुई है तो उसके बेटा हम क्या कर सकते हैं, नेगेटिव ए को Minus one into positive a लिख सकते हैं। अगर इसकी पावर m है तो वो पावर m इसके ऊपर भी लग जाएगी और इसके ऊपर भी लग जाएगी। क्लियर? जो बात हमने यहाँ पे की थी ये उसी चीज को हमने यहाँ पे यूज कर लिया। क्लियर? यहाँ तक की बातें अगर आपको समझ में आती हैं तो moving to the next point. हाँ जी, क्वेश्चन है मेरे पास, क्वेश्चन पे बातें करें, ठीक है, क्वेश्चन पे बातें की जाएं। चलिए, क्वेश्चन है मेरे पास, the value of one power eight, the value of one power eight. तो बेटा वन पावर एट यानी वन की पावर कितनी भी हो कितना हो जाता है, वन हो जाता है। इंटू थ्री पावर जीरो, किसी की भी, किसी भी क्वांटिटी की पावर जीरो है यानी value one. Five power three, five power three यानी five into five into five. Two power two मतलब टू इंटू टू, ठीक है, टू फाइव ज़ा टेन, टू फाइव ज़ा टेन, हंड्रेड हो गया, हंड्रेड फाइव ज़ा फाइव हंड्रेड। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट है बेटा? सी ऑप्शन। समझ में आया? हमने ज़्यादा कुछ नहीं किया। वन पावर एट मतलब वन को वन से एट टाइम्स मल्टीप्लाई किया, वन आ गया। Three power zero, something power zero is one. Five power three मतलब five into five into five, two power two मतलब टू इंटू टू, सबको मल्टीप्लाई किया, five hundred, correct option. Moving to the next question. चलिए, अच्छे क्वेश्चन पे बात है ना, एक अच्छा क्वेश्चन, एक बेहतरीन क्वेश्चन है ना। क्या क्वेश्चन लिखा हुआ है? Three power thirty five plus three power thirty five plus three power thirty five plus three power thirty five, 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 three power thirty five. देखिए कितनी बार है, चेक करें। One two three four five six seven eight nine, nine times three power thirty five है सब। कितने टाइम्स है? Nine times three power thirty five है। क्लियर? तो जब nine times three power thirty five मुझे गिवन है और उसका रिजल्ट कितना गिवन है मुझे, नाइन पावर एक्स, तो मैं इसको सबको क्लब करके ऐसे लिख देता हूँ, nine times three power thirty five that is equal to nine power x. तो मुझे वैल्यू चाहिए किसकी, एक्स की, आया ना? समझ में आ रही है बात? Nine times three power thirty five कैसे लिखा मैंने, कितने बार हैं सारे लोग, थ्री पावर थर्टी फाइव कितने टाइम्स है, नाइन टाइम्स, नौ बार लिखा हुआ था तो इसको लिख दिया nine times three power thirty five. और जब मैंने ऐसा कर दिया तो ये जो नाइन है ना बेटा, ये नाइन होता है थ्री की पावर टू और यहाँ पे three power thirty five already है, equal to nine power x है। अब ये नाइन पावर एक्स में भी हम थोड़ा सा चेंज कर लेते हैं। नाइन क्या है, थ्री पावर टू और उसकी पावर कितनी है, एक्स। थ्री पावर टू और थ्री पावर थर्टी फाइव, तो ये मिला के मर्ज होके हो जाएगी three power thirty seven equal to three power two x as it is, ठीक है। तो थ्री पावर थर्टी सेवन और थ्री पावर टू एक्स आपस में इक्वल हैं। ऑन कंपेयरिंग एक्सपोनेंट्स, बेस अगर सेम होते हैं तो ऑन कंपेयरिंग दी एक्सपोनेंट्स, अगर एक्सपोनेंट्स को कंपेयर करने जाएं तो 37 किसके इक्वल हो जाएगा बेटा, टू एक्स के, तो एक्स इक्वल टू हो जाएगा thirty seven upon thirty seven upon two. Clear?
होप सो आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी। यहाँ तक की बातें अगर क्लिक करिए तो बहुत बढ़िया। Moving to the next point, ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट पे बात की जाए। चलिए नेक्स्ट पॉइंट क्या कहता है, ध्यान से समझें, ठीक है, ध्यान से समझें ये पॉइंट क्या कहता है आपको। If 2 power a equal to 5 power b equal to 10 power c, if 2 power a equal 5 power b equal 10 power c, then find the relation between a, b and c. Find the relation between a, b and c. Simple सी बातें हैं, ध्यान से समझें आप लोग। अगर कभी भी दो चीजें इक्वल होती हैं तो हमें फर्क नहीं पड़ता, लेकिन जब भी दो से ज्यादा चीजें इक्वल हो जाए ना आपस में, ठीक है, बेसिकली जब तीन चीजें इक्वल हो जाएँ तब क्या करो, तीन तो नंबर ही थोड़ा सा अजीब लगता है मुझे, तो हम क्या करेंगे, इन तीनों क्वांटिटीज को किसी एक फोर्थ क्वांटिटी के और इक्वल रख देंगे। Clear? 2 power A, 5 power B, 10 power C, ये तीनों आपस में इक्वल थे, तो मैंने क्या किया, इसको एक और क्वांटिटी के के इक्वल रख दिया, ठीक है। जब मैं इन तीन क्वांटिटीज को के के इक्वल रख दूँगा तो आप ध्यान से समझें, 2 पावर ए भी इक्वल हो गया के के, टेन, अ, 5 पावर बी भी इक्वल हो गया के के, और 10 पावर सी भी इक्वल हो गया के के। क्लियर ना, कोई परेशानी वाली बात? और जब ऐसा हो गया तो ध्यान से समझना, जैसे ऐसा नहीं होता मल्टीप्लाई वाली चीज डिवाइड में चली जाती है इक्वल टू के उधर, वैसे ही यहाँ पे जो पावर न्यूमरेटर में है वो पावर उधर जाके डिनोमिनेटर में चली जाती है। तो 2 पावर ए अगर के के इक्वल है तो 2 किसके इक्वल होगा, के पावर 1 अपॉन ए के इक्वल हो जाएगा। कैसे सर, ये कैसे हुआ बेटा? एक्स स्क्वायर इक्वल टू कभी ना कभी आपने 4 लिखा ही होगा, लिखते हो कि नहीं लिखते? जब ऐसा लिखते हो तो जब एक्स की वैल्यू निकालते हो तो यहाँ पे रूट फोर ऐसा कुछ कर लेते हो क्या, है ना, करते ही होगे, है ना, जनरली कर लेते हो। तो बेटा अगर मैं इसे रूट फोर ना लिख करके 4 की पावर वन बाई टू लिख दूँ, क्योंकि आपको पता है, क्योंकि आपको पता है कि root of something is equal to half power of that thing, right? ठीक है, किसी भी क्वांटिटी की का रूट जो होता है बेसिकली डिनोट करता है उस क्वांटिटी की पावर हाफ को, ठीक है। तो ये जो 2 था ये उधर जाके पावर वन बाई टू बन गया। समझ में आ रही है बात आपको? तो अगर ये बात क्लिक कर रही है तो ये बात समझने में भी कोई ज्यादा बड़ी बात नहीं होनी चाहिए कि 2 power a equal to k है तो 2 is equal to k power one by a हो जाएगा। सिमिलरली 5 इक्वल्स टू के पावर वन बाई बी हो जाएगा और 10 is equal to के पावर वन बाई सी हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन चाहता है कि हम ए, बी और सी के बिटवीन एक रिलेशनशिप स्टेब्लिश कर दें, ठीक है। तो मैंने क्या सोचा कि यहाँ पे 10 जो है ना वो 2 और 5 के प्रोडक्ट के इक्वल है। क्लियर? 10 किसके इक्वल है? 2 इंटू फाइव के। अब 10 की वैल्यू क्या है मेरे पास? के पावर 10 की वैल्यू मेरे पास है के power one by C, that is equal to 2 की वैल्यू क्या है? के पावर वन बाई ए, और 5 की वैल्यू क्या है मेरे पास? के पावर वन बाई बी। अगर इतनी बात मुझे क्लियर है बच्चे तो मैं अगली बात क्या कह सकता हूं कि के power one by C as it is रहे अपनी जगह, हमें कोई परेशानी नहीं है। लेकिन यहां पे ये जो दोनों के मल्टीप्लाई में है, बेस सेम है, पावर्स क्या हो जाएंगी, ऐड हो जाएंगी, बिल्कुल ऐड कर देंगे। तो के पावर हो जाएगा यहाँ पे one upon A plus one upon B, clear. अब इस सिचुएशन में दोनों के बेसिस क्या है, सेम, तो on comparing, on comparing, on comparing the exponents, on comparing the exponents, ठीक है, जैसे ही हम एक्सपोनेंट्स को कंपेयर करेंगे, जैसे ही हम एक्सपोनेंट्स को क्या करेंगे, कंपेयर करेंगे, तो दोनों साइड्स की पावर सेम हो जाएंगी। मतलब वन अपॉन सी किसके इक्वल हो जाएगा, one upon A plus one upon B के इक्वल हो जाएगा। One upon C equals to किसके हो जाएगा, one upon A plus one upon B के इक्वल हो जाएगा। तो one upon C that is equal to, दोनों का एलसीएम लिया, क्या एलसीएम आया, ए बी, यहाँ पे बी, यहाँ पे ए, क्लियर। तो रेसिप्रोकल अगर करने का रिवाज हमारे यहाँ है तो हम रेसिप्रोकल करके ये बता सकते हैं कि सी की जो वैल्यू होगी वो A B upon A plus B के इक्वल हो जाएगी। होप सो आपको ये समझ में आया होगा, ठीक है। अगर आपको ये समझ आया तो बहुत ही बढ़िया। Now moving to the last, ठीक है, from my side thanks to all of you, thank you, bye bye, have a nice day, hope you enjoyed today's class. Will meet you again, I will meet you again, right, with the next topic. तब तक के लिए ओके बाय।